Hello everyone, a very good evening to all of you. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि मेरे सभी प्यारे बच्चे एकदम बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, है ना। और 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 आज मैं थोड़ा सा लेट हो गई, है ना, दो मिनट दो मिनट दो मिनट लेट हो गई, ठीक है। चलो सो बच्चों स्टार्ट करते हैं। हम सब लोगों ने तराजू तो कहीं ना कहीं देखी है। तराजू क्या करती है भैया? तराजू जो है मापती है। अब बच्चों सबसे पहली चीज तो यही मैं पूछना चाहती हूँ कि यार ये मापन होता क्या है, है ना। फिजिक्स में ये मापन का मतलब क्या है भैया? एक बात बताओ, तराजू की तुम्हें जरूरत ही काहे पड़ी? हाँ जी, तराजू की तुम्हें जरूरत ही काहे पड़ी? बिना तराजू के काम ना चल रहा था क्या? तुम लोगों ने थर्मामीटर देखा होगा, अरे बोलो हाँ कि ना। अरे भैया बोलो हाँ कि ना। क्लास में फुल एनर्जी चाहिए, फालतू में जो है यहाँ बातें मत करो, चेचे मत करो, क्वेश्चन का यस और नो करो, जल्दी जल्दी जल्दी। हाँ जी फटाफट से। एग्जैक्टली बच्चों, एग्जैक्टली। तो भैया हमारी जो है फिजिक्स में, फिजिक्स बच्चों क्या है? नेचर है, है ना बच्चों। फिजिक्स हमारी क्या है? नेचर है। अब बच्चों नेचर में भाई जितनी भी चीजें हैं उन सबको क्या करना, अपने को मापना है, है ना। अब बच्चों हम लोग यहाँ पर इस सब्जेक्ट में किन सारी राशियों के बारे में बात करेंगे? बच्चों यहाँ पर हम उन राशियों के बारे में बात करेंगे जिनका मापन संभव है, बहुत ही बढ़िया, जिसे मापा जा सकता है। तो बच्चों यहाँ पर सबसे पहले तो हम बात करेंगे कि हम लोग यहाँ पर उन भौतिक राशि के बारे में बात करने वाले हैं, उन भौतिक राशि के बात करने वाले हैं, वे भौतिक राशियां, वे भौतिक राशियां जिन्हें जिन्हें मापा जा सकता है, जिन्हें मापा जा सकता है, ठीक है। तो बच्चों आपको बता, अच्छा एक बात बताओ, किसी भी मनुष्य के लिए, किसी भी इंसान के लिए, भैया पहले ये बताओ, किसी भी इंसान के लिए एक बात बताओ कि बेसिक नीड्स क्या है हमारी। अरे मापन यही है, किसी चीज को मापना, है ना। और कौन सी चीजों को मापना जिनका मापन संभव हो, बेटा वही तो बता रही हूँ यार। पहले एक बात बताओ बेटा जी, हमारी नीड्स क्या है? तो बच्चों हमारी जो है, हाँ बिल्कुल बच्चों, हमारी जो नीड है, हमारी जो आवश्यकता है वो रोटी कपड़ा मकान। तो बच्चों सबसे पहले जो है जरूरत पड़ी कि यार हमारी जो नीड है, जो बेसिक नीड्स है बच्चों किसी भी व्यक्ति की, वो है रोटी कपड़ा और मकान। तो बच्चों सबसे पहले, सबसे पहले बच्चों फिजिक्स में जो है ना लोगों ने क्या करा, भैया कितनी, कितना कपड़ा, अब भैया कपड़ा तो चाहिए चाहिए कपड़ा पहनने के लिए, कब तक पत्ते लगा के घूमेंगे। तो बच्चों लंबाई तो हमें चाहिए ही थी, है ना, घर कितना ऊंचा बनाए, है ना। तो बच्चों बेसिकली जो है सबसे पहले हमें जरूरत पड़ी किसकी बच्चों, लंबाई की। अब यहाँ से मान लो अपने को जाना है कहीं दूसरी जगह जाना है और रोड कितनी लंबी है, ठीक है, या फिर इस जो है भाग से उस भाग के बीच की दूरी कितनी है। तो बच्चों लंबाई सबसे पहले अपने को भाई जरूरत पड़ी। अब बेटा उसके बाद क्या आया, द्रव्यमान। कि भैया एक बात बताओ, दो लोगों का खाना बनाना है तो कितने जो है कितने चावल चाहिए, कितना आटा चाहिए। मान लो दस लोगों का खाना बनाना है, मान लो पूरी बारात का खाना बनाना है, है ना, या फिर पंद्रह लोगों का खाना बनाना है। बहुत ही बढ़िया।
यानी कि बच्चों हमें क्या चाहिए बेटा, द्रव्यमान चाहिए था, है ना भाई। द्रव्यमान का हमने क्या करा भाई, ये भी जो है हम कह सकते हैं इसको भी जो है बहुत आवश्यकता थी। तो पहली भौतिक राशि अपने को मिली लंबाई, दूसरी मिली द्रव्यमान, और बेटा तीसरी क्या मिली, तीसरी बच्चों मिली समय। बेटा टाइम तो बहुत ही जरूरत है, है ना, सुबह से शाम हो रही है, है ना बच्चों, दोपहर हो जा रही है, हमें ये काम चार घंटे पे निपटाना है, इतने लोग काम करेंगे तो दस दिन में खत्म कर देंगे। तो बच्चों टाइम तो बहुत ही ज्यादा जरूरत थी। तो यानी कि बच्चों जो हमारी सबसे पहले हम कह सकते हैं भौतिक राशियां हमने फिजिक्स में पढ़ी बच्चों, वो थी लंबाई, द्रव्यमान और समय। अब यार सोचने वाली बात यह है कि वो भौतिक राशियां जिनका जो है हम लोग माप सकते हैं उनके बारे में ही हम लोग इस चैप्टर में बात करने वाले हैं। अब बच्चों जैसे कि अब देखो यहाँ पर सोचने वाली बात है, जैसे मान लो मेरे जैसा ही कोई इंसान है, अब यार हम लोग जो है थोड़ा सा कोशिश करते हैं कि थोड़ा सा कम जो है मतलब हो जाए। अब कम क्या, कितने कितने कम हो जाए, ये मान लो पंद्रह दिन मैंने एक्सरसाइज करी, अब मेरे को देखना है ना यार कि मेरा एक किलो वजन कम हुआ कि मेरी कमर एक इंच कम हुई है, ठीक है, या फिर कितने पाउंड मेरा वजन कम हुआ है। तो यार इस चैप्टर में अपने को एक बात तो समझ में आ रही है कि किसी भी चीज को मापने के लिए, किसी भौतिक राशि को मापने के लिए हमारे पास क्या है बच्चों, बहुत सारे मात्रक हैं। भाई जो है कहीं कभी आपको जो है द्रव्यमान को जो है आप पाउंड में माप रहे होगे, कभी इंच में देख रहे होगे ना, मतलब लंबाई तो हम लोग लंबाई को इंच में देखते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं बात कर रही हूँ कि भैया मान लो कि मेरा इतना वजन कम हो गया तो मेरी इतनी कमर, इतनी इंच कम हो जाएगा। बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड। तो यार बच्चों मैं कितना कितना खाना खाऊं, है ना, कितने किलो खाऊं, कितने ग्राम खाऊं, कितने पाउंड खाऊं। तो यानी कि बच्चों यहाँ पर हम लोग इस चैप्टर में भौतिक राशियों के अलग अलग जो है मात्रकों के बारे में ही बात करेंगे, मात्रकों का कन्वर्जन देखेंगे। तो बच्चों ये मात्रक अब आए कहाँ से? तो बेटा हमारे पास, बेटा जी हमारे पास मात्रकों की अलग अलग पद्धतियां हैं। एक पढ़ाऊंगी चोर पद्धति, ठीक है। तो <laughs> बेसिकली बच्चों ब्रिटिश पद्धति को मैं चोर पद्धति बोलती हूँ, जिसे हम लोग बोलते हैं एफपीएस पद्धति। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे एसआई पद्धति क्या है, हम लोग देखेंगे एफपीएस पद्धति क्या है, सीजीएस पद्धति क्या है, एमकेएस पद्धति क्या है। तो बच्चों यहाँ पर हम लोग देखेंगे मात्रकों की अलग अलग पद्धतियां। वेरी नाइस, समझ में आ गया? समझ में आ गया कि नहीं आया? बहुत ही अच्छे, बहुत ही अच्छे। तो यार बच्चों अपने को अच्छा एक बात बताओ बच्चों, मान लो मैं तुमसे पूछूं, मान लो यहाँ पर नाम ले रही हूँ बेटा वीरेंद्र यादव, बेटा तुम्हारी लंबाई कितनी है, तुम कितने लंबे हो बेटा? वीरेंद्र, वीरेंद्र यादव बेटा आप कितने लंबे हो? अरे यार बोलोगे, वीरेंद्र यादव आपकी लंबाई कितनी है?
वीरेंद्र यादव, आपकी लंबाई कितनी है? सात फीट। अलोन बॉय कहे ना, देखो रवीश कुमार कह रहे हैं पांच तीन, साठ सेंटीमीटर। अब देखो आई लव यू बोल रही बेटा, ये कैसा नाम होता? आई लव यू कोई नाम है भाई? यार तुम तो हद मचाए हो हैं। सिक्स पॉइंट थ्री, देखो राहुल ने यहाँ पर बोला है छह दशमलव तीन। वाह बेटा राहुल, बहुत बढ़िया। यहाँ पे राहुल ने बोला है मैडम जी छह दशमलव तीन। बेटा छह दशमलव तीन क्या, सिक्स पॉइंट थ्री क्या है? सिक्स पॉइंट थ्री सेंटीमीटर। तो मतलब तुम इतने छोटे हो, इतने पिद्दू से हो क्या? नहीं हो ऑब्वियसली। सिक्स पॉइंट थ्री फीट है ना, या भैया छह दशमलव तीन इंच। यानी कि बच्चों एक बात बताओ, अगर किसी भी भौतिक राशि को अपने को क्या करना है, पूर्णतः व्यक्त करना है। अरे यार सुनोगे पहले, हाँ अब जरा मेरी बात सुनो। अगर राहुल को बताना है कि हमारी लंबाई कितनी है तो उसकी सही लंबाई बेटा जी क्या है, उसकी जो सही लंबाई होगी, अगर वो ये बोले कि मैडम जी 6.3 फीट है या 6.3 इंच है तो ही अपने को समझ में आएगा। बहुत बढ़िया। अब तुम दुकान पे गए, मम्मी ने कहा कि बेटा जा करके जो है मतलब कि दाल ले आना। अब तुम पहुंच गए दुकान पे, अब तुम मतलब मम्मी ने कुछ नंबर बोला तो तुम भूल गए, तुम तो जो है फोन पे बातें करने में व्यस्त थे, है ना, तुम्हारी बातें चल रही थी, अरे इंस्टाग्राम पे हमने एक रील भेजी थी, तुमने लाइक नहीं किया, है ना, तुम्हारी बातें तुम करते हुए जा रहे, तुम दुकान तक भूल गए कि मम्मी ने कितने जो है दाल कितनी मंगवाई थी। तुम पहुंचे पहले वहां, तुमने दिमाग लगाया कि मम्मी ने मंगवाया क्या था, दाल मंगवाई थी कि चावल मंगवाया था, तुम्हें याद आ गया मानो दाल मंगवाई थी। अब तुमने कहा दुकानदार से कि भैया यार दाल दे दो। अब दुकानदार तुम्हें देख रहा है घूर के, भैया कितनी दाल चाहिए? अब तुम कह रहे थोड़ी सी दाल दे दो यार। दुकानदार कह रहा है कि भैया कितनी दाल दे दूं? तुम्हें लगा यार मेरे घर में तो दस आदमी है, तो तुमने कहा भैया एक काम करो थोड़ी ज्यादा दाल दे दो। अब दुकानदार कह रहा है भैया क्या बोरा उठा के दे दें क्या, हमारे पास जो है दस बोरे पड़े दाल के, दस बोरे दे दें, ज्यादा तो मेरे हिसाब से इतना ही होता है, बढ़िया एक दिन में माल निकल जाएगा पूरा, एक दिन में मेरी जो है पूरी दाल बिक जाएगी। अब तुम्हें एकदम से याद आया कि मम्मी ने कहा था, मम्मी ने कहा था कि तीन सौ ग्राम दाल लेकर के आना, और मम्मी ने कहा था कि भैया पांच किलो चावल लेकर के आना, ठीक है। अब मान लो तुम बोले दुकान, तुम मान लो ये देखो अलोन बॉय कह रहे हैं दुकान तो अपनी ही है मैम, कितना भी ले लेंगे, बहुत बड़े बेटा सबकी दुकान थोड़ी होती है, अब तुम्हारी दुकान है जरूरी थोड़ी कि मेरी दुकान हो है। अब हमारे जैसे आदमी को जाना पड़ता है तो हम लोग कहते हैं भैया एक किलो चावल दे दो, दो किलो चावल दे दो, बेटा सब तो ऐसे अमीर थोड़ी हैं, समझ रहे हो। चलो आ जाओ। अब बच्चों मान लो तुमने बोला पाँच, तो यार पाँच क्या, पाँच क्या, पांच चावल के दाने भी हो सकते हैं तो उसका कोई सेंस नहीं है।
पांच ग्राम या पांच किलोग्राम, है ना। तो यानी कि बच्चों कोई भी भौतिक राशि बेटा, कोई भी भौतिक राशि बेटा कब पूर्णतः होगी बेटा, या फिर हम कह सकते हैं उसका, उसको हम लोग पूर्णतः जो है यथार्थ जो मीनिंग होगी बेटा उसकी, वो कब होगी, जब उसके साथ दो चीजें होंगी, है ना। बच्चों कोई भी भौतिक राशि, अब मैं इसको प्रॉपर आगे लिखवाऊंगी बेटा, किसी भी भौतिक राशि को मापने के लिए हमें जो है ना दो चीजों की आवश्यकता होती है बेटा। वो पहली चीज कौन है बेटा, पहली चीज है नंबर, हाउ मच, यानी कि कितना, तुम्हें कितना, यानी कि मतलब तुम्हें दो, पाँच, छह, सात, दस। बच्चों अगला क्या है बेटा, सेकंड है यूनिट, ठीक है भाई। पांच ग्राम की वैल्यू कुछ और है, पांच किलोग्राम की वैल्यू कुछ और है। आगे बात समझ में, बहुत बढ़िया। चलो अब इसको हम लोग आगे डिटेल में जानेंगे। उसके पहले ये जान लो बच्चों कि इस चैप्टर में हमारे पास भतेरी भौतिक राशियां, अरे इतनी भौतिक राशियां यार कि तुम कहोगे मैडम जी अरे बाप रे हमें तो चक्कर आने लगे, है ना। क्योंकि उसका रीजन है यार, हमारे पास टेंथ में एक चैप्टर था विद्युत, उसमें से तो तुम्हारी जान निकलती थी, करे मैडम जी विद्युत तो हमें याद ही नहीं हो रही है ना, विद्युत तो मैडम जी प्लीज एक वन शॉट ले लो, उसके फॉर्मूलेस के लिए एक क्लास ले लो। यहाँ पूरी फिजिक्स में इतने फॉर्मूले हैं कि जितने तुमने पूरी वहां पर एक चैप्टर में पढ़े थे ना, मतलब कि एक मतलब पूरी फिजिक्स में उतने यहाँ पर एक चैप्टर में फॉर्मूले निकल के आएंगे। तो यार बच्चों अब हमारे पास जो भौतिक राशियां इतनी सारी हैं तो उनमें कौन सी भौतिक राशियां होंगी, है ना, कौन सी भौतिक राशियां होंगी। पहली चीज तो जिनका मापन संभव है, जैसे कि समय, इसको मापा जा सकता है, जैसे कि बच्चों हमारे पास द्रव्यमान, इसको मापा जा सकता है, बल, इसको हम माप सकते हैं। लेकिन एक बात बताओ, आज ना मैं इतनी ज्यादा एक्साइटेड थी यार इस क्लास के लिए, मुझे लगा कि आज तो बच्चों को मजा ही आ जाएगा। यार एक बात बताओ, मैं तो बहुत एक्साइटेड थी, है ना, इतनी एक्साइटेड थी, इतनी एक्साइटेड थी, मेरे को लगा कि आज तो बच्चों को मजा ही आ जाना है। काहे कि भैया मात्रक और मापन अपना लेक्चर नंबर वन है, किसी भी चैप्टर के लेक्चर नंबर वन है तो बहुत मजा आता है। तो यार एक बात बताओ, क्या मेरी एक्साइटमेंट को तुम माप सकते हो? बताओ, मेरी एक्साइटमेंट को तुम माप सकते हो कि मैं कितना एक्साइटेड थी? हाँ बिल्कुल। अब देखो यहाँ पे कुछ बच्चे इमोजी लगा के भेज रहे हैं, कोई एक इमोजी भेज रहा है, कोई चार पांच भेज रहा है। इससे हमको ये तो समझ में आ रहा है कि बच्चा खुश है, है ना, तुम्हें मजा आ रहा है, कतई मजा आ रहा है तुम्हें चैप्टर पढ़ने में। लेकिन क्या मैं तुम्हारी हैप्पीनेस को माप सकती हूँ? हैं बताओ, क्या मैं तुम्हारी खुशी को माप सकती हूँ? बताओ। हम तुमसे तुमसे बेटा बोल रहे हैं कि बेटा हम तुमसे बहुत प्यार करते हैं, मेरा प्यार मापो तुम, मेरा प्यार मापो तुम, है ना। अब मान लो कोई सरफिरा आशिक होगा तो कहेगा कि रेनू मैं तुमसे इतना प्यार करता हूँ कि मैं तुम्हारे लिए धरती पर चंद्रमा ला सकता हूँ। अरे मूर्ख, चंद्रमा ले आओगे तुम धरोगे कहाँ पे? मैं तुम्हारे लिए तारे तोड़ के ले आऊंगा। अरे बेटा तारे तक तुम पहुंच पाओगे? हैं चाचा, तारे तक तुम पहुंच पाओगे? तो उससे कुछ ना हो पाएगा, काहे कि फिजिक्स पढ़ी नहीं है, फिजिक्स पढ़ी होती तो उसको पता होता। ठीक है चलो आ जाओ।
बच्चों गुस्सा, गुस्से को माप सकते हो क्या? हमें, हाँ हमें इतना पता है कि आदमी गुस्सा है, जैसे ही इंडिया मैच जीतती है वैसे पाकिस्तान में टीवियां फूटती हैं, जैसे ही इंडिया ने कोई मैच जीता पाकिस्तान में जो है तंत्र, ये टीवी फोड़ी वो टीवी फोड़ी, तो अपने को इतना तो समझ में आ जाता है कि पाकिस्तान के लोग गुस्सा हैं, ठीक है, लेकिन अपने को ये नहीं पता होता कि वो कितना गुस्सा है। अपने अपन लोग मान लो ज्यादा गुस्सा हो गया, पता लगे बम ही फोड़ डाला, है ना। अगर मान लो अपने को इतना पता हो कि भाई वो बहुत गुस्सा है, बम फोड़ सकते हैं, तो भाई कुछ इलाज भी किया जाए। तो यानी कि बच्चों, यानी कि ऐसी ऐसी जो है कह सकते हैं फीलिंग्स जिनको हम लोग एक्सप्रेस कर सकते हैं, तुम्हें पता चल सकता है कि एक्साइटेड हो, खुश हो, गुस्से में हो, लेकिन बेटा इसको हम लोग माप नहीं सकते हैं, ठीक है। तो इनके बारे में बात नहीं करेंगे, प्यार मोहब्बत का ये सब्जेक्ट नहीं है, पहले ही बता दें। बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। आ जाओ अब बच्चों यहाँ पर बस हो गया भाई, अरे यार हो गया यार, बहुत बढ़िया। मैडम जी किलो तराजू ले आओ। अरे बेटा किलो तराजू से माप कैसे माप पाओगे यार, हद मचाए हो तुम लोग। चलो आ जाओ। अब बच्चों यहाँ पर हम लोग स्टार्ट करते हैं भौतिक राशियों से, है ना, स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले स्टार्ट कर रहे हैं भौतिक राशियों से, सही है। आ जाओ। अब यार बच्चों देखो यार, हमारे पास जो है ना इतनी सारी भौतिक राशियां हैं कि अपने को करना क्या था भैया, हमें जो है ना इसे क्लासीफाई करना था। हमने क्या करा, इनको अलग अलग जो है ग्रुप्स में बांट दिया, ठीक है, या फिर हम इनको स्टडी कैसे करेंगे। तो बच्चों यहाँ पर हमने क्या करा, भौतिक राशियों को बेटा जी हमने जो है दो तरीके से बांटा। बहुत ध्यान सुनना बेटा, दो तरीके से बांटा। पहला हमने क्या करा बेटा, दिशात्मक गुण के आधार पर, दिशात्मक गुण धर्म के आधार पर। गेस करके बताओ कौन सी, इसमें कौन सी राशियों के बारे में बात करेंगे, जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी। दिशात्मक गुण धर्म के आधार पर। और बच्चों दूसरा है मापने के आधार पर, ठीक है, मापने के आधार पर, ठीक है, चलो, या फिर उत्पत्ति के आधार पर भी कह सकते हैं। अब जरा सबसे पहले बताओ, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। तो बच्चों हम लोग यहाँ पर सबसे पहले देखेंगे, सबसे पहले देखेंगे दिशात्मक गुण धर्म के आधार पर, गुण धर्म के आधार पर। बहुत अच्छे, तुम लोग में से कुछ बच्चे सही जवाब दे रहे हैं, है ना, क्योंकि हम लोगों ने इलेवेंथ में, सॉरी नाइन्थ में ये सारी ये बात पढ़ी हुई थी। तो बच्चों हमारे पास जो है, हमने क्या करा बेटा, दिशा के आधार पर राशियों को बांटा। एक है सदिश राशियां और एक है अदिश राशियां। ये बात समझ में आ रही है कि नहीं समझ में आ रही है? हाँ, वेरी नाइस बच्चों, सदिश राशियां और अदिश राशियां, सदिश राशियां और अदिश राशियां। भाई दिशा आ रही है तो ऑब्वियस सी बात है कि हम लोग ये देखेंगे भाई किसके अंदर दिशा है, किसके अंदर दिशा नहीं है। अरे दिशा लड़की का नाम है, दिशा पटानी नहीं कह रही हूँ, एक बच्चा यहाँ लिख रहा है दिशा पटानी। अरे बेटा पटानी क्या तुम किस लाइन में चले जाते हो यार तुम लोग, हद हो रखी। यहाँ बता रहे राशियां, तुम चले जा रहे हो पटानी के पास, हद हो गई यार कसम से। सदिश राशि और अदिश राशियां, ठीक है, सदिश राशियां और अदिश राशियां। तो भाई सदिश राशियां वो राशियां हैं जिनको मापने के लिए, बहुत बढ़िया, जिनको मापने के लिए बच्चों क्या चाहिए हमें, परिमाण और दिशा दोनों चाहिए, परिमाण और दिशा दोनों चाहिए। अच्छा, परिमाण और दिशा का मतलब क्या है? परिमाण का मतलब हाउ मच। तुम लोग कहते हो अरे मैडम जी परिमाण समझ में नहीं आया, हाउ मच और बेटा किस दिशा में, देख रहे हो मेरे एक, एक हिंदी एक अंग्रेजी ना, तुम लोग मेरी भावनाओं को समझो, है ना, भाषा में मत जाओ। बहुत बढ़िया बच्चों, सदिश राशियां वे राशियां हैं जिनको मापने के लिए, जिसको मापने के लिए परिमाण और दिशा दोनों की आवश्यकता होती है, यानी कितना और किस दिशा में। तुम्हें मान लो किसी ट्रैक्टर को गड्ढे से बाहर निकालना, तुमने कहा भैया धक्का देना जरा, अब मान लो कोई मूर्ख आदमी चला आ रहा है कालिदास जैसा, अरे पहले वाले कालिदास जैसा, अब ट्रैक्टर मान लो इधर निकाला, वो धक्का दिए पड़ा है, इससे पीछे पीछे धक्का दिए पड़ा है। एक बात बताओ, क्या क्या ट्रैक्टर कभी गड्ढे से बाहर निकल पाएगा? वो आदमी बूढ़ा हो जाएगा लेकिन कभी ट्रैक्टर को गड्ढे से बाहर नहीं निकाल पाएगा। समझ में आया कि नहीं आया? क्योंकि भाई, क्योंकि भाई दिशा गलत है। अब तुम एक बात बताओ, अगर कोई व्यक्ति जो है एक आदमी को बुला लेगा, एक आदमी के बस की बात है ट्रैक्टर को जो है पीछे जो है करना या ट्रैक्टर को बाहर निकालना? तुम तो कल कह रहे हो कि यस मैम यस मैम, हैं बेटा आदमी है वो, खली नहीं है बेटा, नॉर्मल आदमी है, डेढ़ फुटिया है वो, ठीक है। समझ, बीवी खाना नहीं देती तो बेचारे के जो है चेंजेस भी खराब है, मतलब सही नहीं है, समझ लो बेचारे का तो पचास किलो वजन नहीं है, तुम उससे कह रहे हो कि भैया ट्रैक्टर को निकालो, भैया आओ धक्का दो आकर के, अरे यार हद हो रखी है। तुम क्या करोगे, तुम गांव के जो है तीन चार आदमियों को बुलाओगे, है ना, या फिर जो है सात आठ आदमियों को बुलाओगे, कहोगे भैया यार सब लोग मिलके धक्का लगाओ और इस दिशा में धक्का लगाना, ठीक है, इस दिशा में धक्का लगाना। यानी कि बच्चों बल को अगर बेटा देखो बल अगर हमें मानना, मान लो ये करना है कि ट्रैक्टर को बाहर निकालना है तो हमें करना क्या होगा, सही अमाउंट का फोर्स और सही डायरेक्शन में लगाना होगा, सही अमाउंट और सही डायरेक्शन। आ गया समझ में? अब तुम चावल लेने गए थे तो तुमने क्या बोला था कि भैया दक्षिण दिशा के चावल देना, बताओ बताओ बताओ। हाँ, आईएएस मोटिवेशन कह रहे कि मैडम जी हम तो हैवी ड्राइवर हैं। बेटा मोटिवेशन लिखने से आगे हैवी ड्राइवर थोड़ी बन जाओगे, हैं कि खाली आईएएस मोटिवेशन लिख लिया तो आईएएस निकल जाएगा। यार मतलब कैसे मजाक कर लेते हो तुम लोग यार। आ जाओ, अब एक बात बताओ बच्चों, जब तुम चावल खरीदने गए थे, यार देखो एक बात और, मेरी बातों को कल मजाक मत लिया करो, कपिल शर्मा शो नहीं चल रहा है, ठीक है। हंसा हंसा के इसलिए पढ़ाते हैं ताकि तुम्हें समझ में आए, पता लगे यहाँ कल हंसी रहे हो, समझ में कुछ नहीं आ रहा है। मैं जो बोल रही हूँ, जो एग्जाम्पल दे रही हूँ, उससे समझ, उससे समझने की कोशिश करो, कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश करो, कल खिखियाओ नहीं यहाँ पर।
अब जरा मेरी बात समझो, जब तुम चावल खरीदने गए थे, जब तुम चावल खरीदने गए थे तो एक बात बताओ, तुमने क्या बोला था कि भैया हमें पांच किलो चावल दक्षिण दिशा की ओर चाहिए, नहीं तो हम नहीं लेंगे तुम्हारे यहाँ से चावल। नहीं बोला था। तुमने कहा भैया हमें कल पांच किलो चावल दे दो। यानी कि बच्चों, यानी कि द्रव्यमान बच्चों हम कह सकते हैं एक ऐसी राशि है जिसके लिए बच्चों अपने केवल परिमाण चाहिए, है ना। सिर्फ और सिर्फ बच्चों क्या चाहिए, अरे यार केवल बच्चों क्या चाहिए, केवल परिमाण चाहिए, है ना बेटा। क्या चाहिए, केवल परिमाण चाहिए, दिशा की कोई आवश्यकता नहीं है, दिशा की कोई आवश्यकता नहीं है। ऐसी राशियों को बेटा हम क्या बोलेंगे बेटा, ऐसी राशियों को हम बेटा बोलेंगे अदिश राशियां। अब तो ये देखो, ये तो तुमने बात सुनी है यहीं पर ही, नाइन तक सुनी है, नई बात सुनो बच्चों। अब हम लोग इलेवेंथ में क्या करेंगे, जो हमारी सदिश राशियां हैं उनको व्यक्त करने के लिए उसके ऊपर बेटा क्या करेंगे, तीर का निशान लगाएंगे। जैसे बच्चों मान लो हमारे जो बल है बेटा वो क्या है, सदिश राशि है, तो उसको व्यक्त करने के लिए बच्चों हम लोग क्या करेंगे, ऊपर तीर का निशान लगाएंगे। बेटा इसका मतलब क्या है, जहां पर भी किसी राशि के ऊपर तुम तीर का निशान देखना तो समझ जाना कि भैया जो है ये क्या है, सदिश राशि है, वेक्टर क्वांटिटी है। आ गया समझ में? बोलो हाँ कि ना। ये मत सोचना कि हाँ सजाने के लिए ये तीर लगा दिया, लाओ हम डबल तीर लगा दें, एक अच्छा नहीं लग रहा, लाओ डबल लगा दें। सजाने के लिए नहीं है ये, ये बेटा दर्शाने के लिए है कि सदिश राशि है। आ गई बात समझ में? पक्का समझ में आ गई? अब बच्चों द्रव्यमान हमारी क्या है, अदिश राशि है। अगर द्रव्यमान कहीं पर भी लिखा हुआ है, इसके ऊपर हम लोग कोई भी तीर नहीं लगाएंगे, कौनो तीर की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो बच्चों इसका मतलब क्या है, ये अदिश राशि है। आ गया समझ में? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। बच्चों देखो तीसरा पॉइंट सुनो, सदिश राशियों को जोड़ने और घटाने के लिए हम लोग बेटा जी अलग नियम लगाते हैं। सुनना बच्चों, ये जो बेटा जी अगला कॉन्सेप्ट है बेटा क्या है, सदिश राशियों के, सदिश राशियों को जोड़ने को जोड़ने व घटाने के लिए, जोड़ने घटाने गुणनफल के लिए हम लोग बच्चों क्या लगाते हैं, अलग नियम लगाते हैं। फिर कह सकते हैं सदिशों के नियम लगाते हैं, अलग अलग नियम। या यहाँ पर हम लोग ये भी लिख सकते हैं कि सदिशों के नियम लगाते हैं, सदिशों के नियम लगाते हैं, नियम लगाते हैं, है ना। समझ में आ गया बच्चों? एक चीज और, कहीं कहीं ना ऐसे कैप का निशान ही मिल जाएगा, मान लो एफ लिखा हुआ है, इसके ऊपर कैप का भी निशान लगा होगा, ठीक है। अब बहुत बढ़िया, वेरी नाइस, बहुत ही बढ़िया। तो बच्चों सदिश राशियों को जोड़ने के लिए अभी हम लोग आगे पढ़ेंगे बेसिक मैथमेटिक्स में कि बच्चों हम लोग क्या कर रहे होंगे, सदिश राशियों को जोड़ने के लिए घटाने के लिए हम लोग वहां पर अलग नियम सीखेंगे ना, ट्रायंगल लॉ देखेंगे, है ना, वो मैं आपको आगे सिखाऊंगी। बच्चों अदिश राशियों के, अ, जो है जोड़ने के लिए घटाने के लिए बच्चों नॉर्मल मैथ्स लगती है, ठीक है। यहाँ मैं पूरा नहीं लिख रही हूँ, सिर्फ और सिर्फ लिख रही हूँ नॉर्मल मैथ्स।
आगे बात समझ में बच्चों, इनके कैलकुलेशन के लिए नॉर्मल मैथ्स लगती है, नॉर्मल मैथ्स लगती है। यहां तक सबको क्लियर है कि नहीं क्लियर है? जल्दी कमेंट करो। बुग्गू कह रही मैडम जी मेरा मन नहीं लग रहा है यहाँ। बेटा तुम्हारे मन लगाने के लिए शाहरुख खान बुला ले यहाँ पर, हैं? शाहरुख खान को बुला लें, लेकिन बुला लेंगे तब भी कोई फायदा थोड़ी होगा, काहे कि फिजिक्स थोड़ी आवत है, फिजिक्स थोड़ी आती है उसको। चलो आगे आ गया, सबको समझ में आ गया? पक्का समझ में आ गया? डन, पक्का, बहुत बढ़िया, समझ में आ गया। तो बच्चों कुछ तुम लोगों से बेसिक बेसिक से क्वेश्चन पूछ रही हूँ, जल्दी से कमेंट करके फटाफट से आंसर बुलाओ, फटाफट से आंसर बताओ। बहुत ही छोटे छोटे से क्वेश्चंस हैं, जल्दी कमेंट करो। तुम्हें पता है कि पप्पू भैया जा चुके हैं, स्टूडियो से बाहर जा चुके हैं, तो तुम्हें फटाफट से कमेंट में ही आंसर देना होगा। निम्न में से कौन सी सदिश राशि है? नाइन्थ की है ये, तो परेशान मत करना, ऐसा कुछ नहीं कि पढ़ाना हो। निम्न में से कौन सदिश राशि है? जल्दी, द्रव्यमान, द्रव्यमान, विस्थापन, दूरी या चाल। जल्दी कमेंट करो। निम्न में से कौन सी सदिश राशि है? इनमें से कौन सी सदिश राशि है? वेरी नाइस, दूरी, बहुत बढ़िया बेटा। हैं पक्का क्या टेंथ ही पढ़े हो, नाइन्थ नहीं पढ़े हो? कुछ कह रहे हैं चाल, वाह बेटा शाबाश, बस बेटा बस, अब अगली आईएएस तुम ही हो। ये देखो, ये नहीं पता इनको। हम्म बेटा इनमें से कौन सी सदिश राशि है? द्रव्यमान अभी बताया था, सदिश राशि नहीं है बेटा, अदिश राशि है, दिशा की कोई आवश्यकता नहीं है बेटा। दूरी, यार दूरी क्या होती है कि नहीं, दो बिंदुओं के बीच का जो रास्ता है उस रास्ते की लंबाई। तुम्हारे घर से तुम्हारा स्कूल कितना दूर है, तुमसे अगर मैं पूछूंगी तुम क्या बोलोगे? मैडम जी पांच किलोमीटर या पांच सौ मीटर। तुम ये थोड़ी बोलोगे मैडम जी पांच किलोमीटर दक्षिण की ओर, दिशा बोलते हो? नहीं बोलोगे बेटा। चाल, अगर मैं तुमसे बोलूं कि बउआ एक बात बताओ, तुम तो कह रहे थे कि तुम आधे घंटे में आ जाओगे, लेकिन तुम बताओ तुम तो पंद्रह मिनट में आ गए हो, कितनी भैया स्पीड से आए हो यार। तुम कहोगे मैडम जी हम तो चालीस की स्पीड से आए हैं, हम तो अस्सी किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आए हैं। तुमने दिशा बताई? दिशा नहीं बताई। वेरी नाइस बच्चों, तो ये हमारी चाल क्या है? अदिश राशि है। लेकिन बात करूं विस्थापन की, बेटा विस्थापन क्या होती है? शॉर्टकट रास्ता। अब एक बात बताओ, घर से स्कूल का शॉर्टकट रास्ता किसी निश्चित दिशा में ही मिलता होगा, अगर दिशा चेंज कर लोगे तो वो रास्ता शॉर्टकट नहीं रह जाएगा, है ना? बहुत बढ़िया। तो बच्चों विस्थापन सदिश राशि। नेक्स्ट क्वेश्चन, वेग कैसी राशि है? सदिश, अदिश, सदिश एवं अदिश दोनों। जल्दी जल्दी जल्दी। यशी पाठक कह रही है मैडम जी मैं ईस्ट से आई हूँ। बेटा वो विस्थापन हो गया, डिस्प्लेसमेंट हो गया बेटा तुम्हारा, हो सकता मान रहे हैं तुम्हारी बात, आई होगी तुम ईस्ट से।
मान लिया विस्थापन है वो। हाँ एक बात बताओ, वो कौन से लोग हैं जो केवल मजे लेकर के चले जाते हैं? यार क्लास को लाइक कर दिया करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दिया करो, भला करते रहो। अगर तुम्हें मजा आ रहा है तो ये मजा आगे बांटते रहो यार, अपने दोस्तों को बुलाया करो, क्या और मजे करते हैं क्लास में, बढ़िया मैडम जी पढ़ाती हैं, उसके बाद आपस में डिस्कशन किया करो, यार मैम ने ये क्वेश्चन दिया था, ऐसे समझाया था, हैं डिस्कशन भी किया करो। लेकिन नहीं, तुम्हें आजकल अपना अकेले अकेले भला देखना है। हद हो रखी भाई, बहुत लालची लोग यार तुम लोग। बेटा वेग कैसी राशि है? बेटा वेग हमारी सदिश राशि है, है ना। अगर मैं बोलूं कि मैं 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दक्षिण दिशा में जा रही हूं, तो बच्चों ये क्या हो जाएगा बेटा, मेरा वेग हो जाएगा। अगर मैं ये बोलूं कि मैं 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से जा रही हूं, तो ये मेरी चाल हो जाएगी। बहुत बढ़िया, आ जाओ बच्चों, ये क्वेश्चन जल्दी से बताना, निम्न में से कौन सा समूह सदिश राशियों का समूह है? बेटा मैंने कुछ क्वेश्चन होमवर्क में भी दिए हैं, होमवर्क करना मत भूलना, होमवर्क करके कमेंट करा करो कितने सही हैं कितने गलत हैं, ठीक है, शर्माया मत करो। जल्दी बताओ इनमें से कौन सा समूह, यानी कि बेटा जी जिसमें जो है तीन की तीनों सदिश राशियां होनी चाहिए। बेटा तीन की तीनों सदिश राशियां होनी चाहिए। जल्दी जल्दी जल्दी, C C C C C C, very nice, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, बहुत ही अच्छे बच्चों। देखो बच्चों, हमारा कार्य ऊर्जा चाल, ये बेटा तीनों ही अदिश राशियां हैं। ऊष्मा प्रकाश विद्युत, बेटा देखो ये तीनों ही अदिश राशियां, लेकिन एक बात बताऊं, अभी है ना हम लोग आगे चल करके यहाँ पर पढ़ेंगे कि विद्युत सदिश राशि भी है, क्योंकि बच्चों तुम्हें पता है ट्वेल्थ में तुम लोग पढ़ोगे किरचॉफ लॉ, ठीक है, तो बच्चों वहां पर ना हम लोग दिशा के बारे में बात करते हैं, समझ रहे हो। तो बेटा कहीं कहीं पर विद्युत को सदिश राशियों की श्रेणी में रखा गया है। आ जाओ बेटा, वे चाल त्वरण वेग, तो देखो त्वरण सदिश है, वेग सदिश है, लेकिन चाल हमारी अदिश है। यहाँ पर आ जाओ तो बच्चों वेग, त्वरण और बल, ये तीनों ही बच्चों क्या हैं, सदिश राशियां हैं। बहुत बढ़िया बच्चों, option number C is the correct answer. सरल रेखीय गति का उदाहरण है, जल्दी बताओ, सरल रेखीय गति का उदाहरण है। ऑप्शन डी से ऊपर वाला बेटा बुग्गू बेटा बहुत बढ़िया है, कमेंट तुम डिलीट करी उससे पहले हम पढ़ लिए हैं। जल्दी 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 आ जाओ फटाफट से, हाँ, जल्दी बताओ यार। मैम आप कपिल शर्मा को फेल कर दियो बेटा, ऐसा मत बोलो यार, कपिल शर्मा ने पढ़ लिया तो फिजिक्स पढ़ाना स्टार्ट कर देगा, समझ रहे हो, फिजिक्स पढ़ाना स्टार्ट। तुम लोग क्या चाहते हो, मेरी रोटी रोजी बंद करवाओगे तुम, हैं, मेरी रोटी रोजी बंद करवाओगे तुम लोग, हैं, नौकरी खा लो तुम लोग मेरी। सरल रेखीय बेटा गति का उदाहरण कौन है? तो बच्चों सरल रेखीय गति का उदाहरण है सड़क पर कार की गति, ठीक है, और यहाँ पर सीधी सड़क में जो है कार हमारी गति कर रही होगी। अब बच्चों यहाँ पर आते हैं आगे बेटा, अब हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं मापने के आधार पर या उत्पत्ति के आधार पर बात करने वाले हैं। तो बच्चों यहाँ पर हम लोग पढ़ेंगे, हमारे पास तीन भौतिक राशियां, बोलो कितनी? तीन। देखो दिशा के आधार पर तो देख लिया, ठीक है बच्चों। एक बात और, एक बात और सुनना ध्यान से, आप यहाँ पर फिजिक्स में देखोगे कि बच्चों हमारे पास भौतिक राशियां बहुत सारी हैं। अरे इतनी सारी भौतिक राशियां की पूछो ही मत, लेकिन बच्चों उनके मात्रक तुम्हें कम मिलेंगे। उसका रीजन बच्चों ये है कि यहाँ पर हम लोग, अभी को समझाती हूँ तुम्हें, यहाँ पर आओ, पहले यहाँ पर आओ, इसका रीजन तुम्हें अभी समझ में आ जाएगा। बेटा हमारे पास है कौन सी राशि? मूल राशियां, मूल राशियां। यहाँ पर लिखो, इसको लिखो निर्भरता के आधार पर, ऐसे लिखो, निर्भरता के आधार पर लिख लो, ठीक है, निर्भरता के आधार पर लिख लो, या उत्पत्ति के आधार पर भी लिख सकते थे, कुछ भी लिख लो। बच्चों दूसरी है हमारी जो है व्युत्पन्न राशियां, व्युत्पन्न राशियां। और बेटा तीसरी है हमारी पूरक राशियां, पूरक राशियां, ठीक है, पूरक राशियां। इतनी बात समझ में आ रही है? इतनी बात समझ में आ रही है? बहुत बढ़िया। बच्चों मूल राशियां कौन सी राशियां हैं? बेटा मूल राशियां हमारे पास वो राशियां हैं जो बेटा जी मैं कह सकती हूँ कि जो किसी दूसरे पर डिपेंड नहीं करती, है ना। मूल राशियां वो राशियां हैं जो किसी दूसरी भौतिक राशि पर डिपेंड नहीं करती हैं, जो स्वतंत्र होती हैं। बेटा फिर से सुनो, बेटा फिर से सुनो, फिर से सुनो बच्चा कि मूल राशियां कौन सी राशियां हैं बेटा? मूल राशियां वो राशियां हैं बेटा, मूल राशियां वो राशियां हैं जो बेटा स्वतंत्र होती हैं, किसी और भौतिक राशि पर निर्भर नहीं करती हैं। लिख लो यहाँ पर, लिखवाऊं कि ना लिखवाऊं? जल्दी बताओ, लिख लोगे? अरे तुम लोग बोलो यार, जल्दी बताओ। ये कौन पूछ रहा है कि अपना रोल नंबर बताओ? बेटा रोल नंबर के लिए मैं पूछूंगी, ठीक है, आपस में मत खेलो, मैं पूछूंगी रोल नंबर। हाँ जल्दी बताओ बेटा, लिखवाऊं क्या लिख लोगे? लिखवाऊं या लिख लोगे? अरे यार हाँ ना तो बोलो बेटा, लिखवाऊं कि लिख लोगे? लिखवा दो, छोटे बच्चे हो ना तुम लोग, हैं छोटे बच्चे हो, आदत नहीं गई है, छोटे बच्चे बने पड़े हैं, इलेवेंथ में आ गए, लेकिन लिखवा दो मैडम जी एक एक चीज। अरे यार भाई कसम से सच में छोटे बच्चे हो तुम लोग। तो लिखो, ये राशियां स्वतंत्र होती हैं ना, छोटे छोटे लिखवा रही हूँ, लिख लेना तुम लोग आगे। स्वतंत्र होती हैं, एक एक पॉइंट लिखवा रही हूँ, लाइन पूरी तुम लोग कंप्लीट कर लेना। स्वतंत्र होती हैं, ठीक है, किसी किसी अन्य भौतिक राशि पर निर्भर नहीं करती, किसी अन्य भौतिक राशि पर, राशि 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 है ना। रसोड़े में कौन था बताओ, है ना, रसोड़े में कौन था? राशि थी ना शायद, मुझे पता नहीं है। किसी अन्य भौतिक राशि पर निर्भर नहीं करती हैं, नहीं करती हैं। बहुत बढ़िया बच्चों, एक बात और है, इनके मात्रक कैसे होंगे बेटा? इनके मात्रक मूल मात्रक कहलाएंगे। अब ऑब्वियस सी बात है, कटियार घर में पैदा होगे तो वहां सरनेम कटियार लग जाएगा, ठीक है, मल्होत्रा घर में पैदा होगे तो सरनेम मल्होत्रा लग जाएगा। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं बच्चों मूल राशियों के मात्रक मूल मात्रक कहलाएंगे। ये राशियां कैसी होती हैं? स्वतंत्र होती हैं। हमारे फिजिक्स में बच्चों सात फंडामेंटल क्या है, यूनिट्स, राशियां हैं, ठीक है बच्चों। हमारे पास क्या है, सात मूल राशियां हैं हमारे पास, सेवन जो है हमारे पास फंडामेंटल क्वांटिटीज है, ठीक है। तो बच्चों हमारे पास जो है ये सात भौतिक राशियां किसी और राशि पर निर्भर नहीं करती हैं। इनके मात्रक कैसे कहलाएंगे? मूल मात्रक कहलाएंगे। बहुत बढ़िया, सात मूल राशियां होती हैं बच्चों। व्युत्पन्न राशियां क्या होती हैं? ये बेटा क्या होती हैं? ये जो है मूल राशियों पर निर्भर करती हैं। बेटा पता है सच्चाई क्या है? सच्चाई बच्चों ये निर्भर नहीं करती, उसी से मिलके बनी होती हैं, मूल राशियों पर निर्भर करती हैं, या कह सकते हैं मूल राशियों से ही मिलकर बनी होती है। कुछ भी लिख लेना। हमारी बेटा डिराइव्ड क्वांटिटीज कौन सी है? व्युत्पन्न राशियां वो राशियां हैं जो मूल राशियों से ही मिलकर बनी होती हैं। एग्जाम्पल के बेटा तौर पे समझना, देखो तो मैं अभी अभी तो मजा दिलाती हूँ, सुनना ध्यान से पहले। अच्छा ये भी लिख लो बेटा, पूरक राशियां हमारे पास दो पूरक राशियां हैं, है ना, हमारे पास बच्चों दो पूरक राशियां हैं बेटा। एक है समतो समतल कोण, है ना बेटा, एक है हमारे पास समतल कोण और बेटा दूसरा है घन कोण। अब ये पूरक राशियां इसलिए हैं बेटा क्योंकि ना तो ये बच्चों मूल राशियों की कैटेगरी में है और बेटा ना ही ये व्युत्पन्न राशियों की कैटेगरी में है। बहुत बढ़िया, हाँ बहुत बढ़िया। यानी कि बच्चों हमारे पास क्या है बेटा, निर्भरता के आधार पर तीन भौतिक राशियां, तीन प्रकार से हमने क्या करा, जो हमारी भौतिक राशियां उनको डिवाइड कर दिया। मूल राशियां वो राशियां हैं जो स्वतंत्र होती हैं, किसी दूसरी भौतिक राशि पर निर्भर नहीं करती हैं, इनके मात्रक मूल मात्रक कहलाएंगे। व्युत्पन्न राशियां मूल राशियों से ही मिलकर बनी होती हैं, उन्हीं से प्राप्त होती हैं, इनके मात्रक व्युत्पन्न मात्रक कहलाएंगे। बहुत सारी व्युत्पन्न राशियां हैं, आगे चल के बनाएंगे भी, मतलब कि उनकी मात्रक बनाएंगे हम लोग। और बेटा पूरक राशियां क्या हैं, दो पूरक राशियां हैं, समतल कोण, घन कोण। इनकी कहानी मैं सुनाऊंगी तुम्हें आगे। अब पहले यहां पर जरा देखो बच्चों, तो यहां पर हमने ये तो देख लिया कि हमारे पास सात मूल राशियां हैं, ठीक है। अब जल्दी से कमेंट करके बताओ, हाँ जल्दी जल्दी जल्दी, वो सात मूल राशियां कौन सी हैं, किसी को पता है? सात मूल राशियां कौन है? जल्दी जल्दी जल्दी, तुम लोग वहां पे कमेंट करते तो मैं यहाँ पे लिखती जाऊंगी।
सात मूल राशियां कौन सी हैं? देखो पहले तो तीन मैंने बताई दी थी कि सबसे पहले लंबाई, द्रव्यमान, समय। तो ये तो देखो बच्चों हमारी यांत्रिकी में या कह सकते हैं बच्चों हमारी जो क्लासिकल Physics है इसमें बहुत काम आएंगे, है ना बेटा, बहुत काम आनी है। लंबाई, लंबाई, द्रव्यमान, द्रव्यमान और बेटा जी समय। इसके अलावा बताओ, ये तीन तो हमने बता दिया, आगे बताओ आगे। वेरी नाइस, वेरी नाइस, विद्युत धारा, बहुत ही अच्छे, विद्युत धारा बहुत ही बढ़िया, शाबाश, वेरी नाइस। और बताओ, वेरी गुड, ताप, टेम्परेचर, अरे बाप रे बुखार तो नहीं है कहीं, है ना, ताप बच्चों, ताप है ना, बहुत ही अच्छे। खाना इतने जो है टेम्परेचर पर पकेगा, बहुत बढ़िया। चिकन को पकाने के लिए इतना टेम्परेचर चाहिए, वेरी गुड। ज्योति तीव्रता, बहुत ही बढ़िया, ज्योति तीव्रता, very good, very good, very good. और बच्चों एक तुमने अभी केमिस्ट्री में पढ़ी होगी यार, पदार्थ की मात्रा नहीं पढ़ी है, हैं? पदार्थ की मात्रा नहीं पढ़ी बेटा, शक्ति नहीं, शक्ति बेटा जो है व्युत्पन्न राशि है बेटा हमारी जो है पदार्थ की मात्रा। अरे यार अभी केमिस्ट्री में तुम लोग पढ़ रहे होगे, मोल कॉन्सेप्ट है ना, फर्स्ट चैप्टर वही है, पदार्थ की मात्रा। Very good, very good, very good. तो बच्चों लंबाई सात हो गई क्या, तीन तीन छह एक सात, हाँ हो गई। लंबाई, द्रव्यमान, समय, विद्युत धारा, ज्योति तीव्रता, पदार्थ की मात्रा। अब बच्चों हमारे पास जो कौन है बेटा व्युत्पन्न राशियां, वो बहुत सारी हैं, इतनी सारे व्युत्पन्न राशियां हैं ना कि तुम्हें क्या ही बताएं बेटा, क्या ही बताएं तुम्हें कितनी कित, कि कितनी सारी व्युत्पन्न राशियां हैं। जैसे बच्चों एग्जाम्पल देखो, हाँ एग्जाम्पल देखो, अब एक बच्चे ने नाम लिया था बल, बेटा पदार्थ की मात्रा लिखी हुई है यार, लिख लो, यहाँ पे लिख दे रही हूँ, बेटा सुन सुन रहे हो ना तुम लोग, मैं जो बोल रही हूँ मुंह से बेटा वो भी जो है लिख लिया करो। चलो आ जाओ यहाँ पर बेटा। जैसे देखो व्युत्पन्न राशियां तो बहुत सारी हैं, इतनी सारी हैं कि पूछो नहीं। अरे हाँ मात्रा के बात पाएंगे बेटा, कैंडला, अरे यार तुम लोग ने पढ़ करके यहाँ पर जो है ना ज्यादा होशियार बन रहे हो, हैं? बहुत बहुत होशियार बन रहे हो, हैं, बहुत होशियार बन रहे हो, पहले से पढ़ के आए हो बेटा। चलो आ जाओ यहाँ पर बेटा। जैसे कि हमारा बल, अभी एक बच्चे ने नाम लिया था बल। अब बच्चों याद करो, याद करो बेटा, जरा याद करो, हमने फॉर्मूला पढ़ा था F बराबर m इंटू ए। ध्यान से देखना बच्चों, F बराबर m इंटू ए पढ़ा था हमने। बल बराबर बेटा, बल बराबर क्या होता है, तो बेटा बल बराबर होता है द्रव्यमान गुणे त्वरण। अब अगर तुम ध्यान से देख पा रहे हो तो द्रव्यमान बच्चों क्या है, हमारी मूल राशि है बेटा। त्वरण भी क्या है, व्युत्पन्न राशि है। कहो तो बताऊं, देखो जो है बेटा हमारी व्युत्पन्न राशि। देखो ध्यान से देखना बेटा, त्वरण बराबर क्या होता है? वेग में परिवर्तन बटे समय, वेग में परिवर्तन बटे समय। अब ध्यान से बच्चों देखो, बहुत ही बढ़िया बेटा, ध्यान से देखो तो त्वरण बच्चों क्या है बेटा? त्वरण देखो यहाँ पर समय मूल राशि आ गई। अब अगर तुम वेग को बेटा देखो तो बेटा वेग भी क्या है? व्युत्पन्न राशि। ध्यान से देखो बेटा, वेग बराबर होता है विस्थापन बटे समय। देख पा रहे हो, देख पा रहे हो? तो बेटा बल तो, बेटा बल तो हमारी जो है मूल राशि हो ही नहीं सकती, है ना बेटा। देखो बल द्रव्यमान गुणे त्वरण, बेटा त्वरण अलग व्युत्पन्न राशि है, वेग में परिवर्तन बटे समय से मिलकर बनी हुई है। बेटा वेग भी हमारी व्युत्पन्न राशि है, विस्थापन बटे समय। बहुत ही बढ़िया। तो यानी कि बच्चों जो हमारा बल है बेटा वो क्या है? व्युत्पन्न राशि है। अब तो समझ में आ गया होगा ना। बस बेटा देखो यही हमारे जो है सात बेटा जी मूल राशियां हैं। देखो अब लंबाई लंबाई है अपने आप में, है ना, किसी और चीज से मिलकर नहीं बनी हुई है बेटा। द्रव्यमान द्रव्यमान ही है, समय समय ही है बेटा, विद्युत धारा विद्युत धारा ही है। सही है, चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। इतनी बात सबको समझ में आ गई। मिस्टर राका जी के राज, रजक जी कह रहे हैं किसी को पिज्जा खाना है तो बताओ, तो आ जाओ बेटा, यहाँ भी ट्रांसफर कर दो, गुड़गांव भेज दो बेटा, प्लॉट नंबर थर्टी वन ए में है। वेरी गुड बेटा, वेरी गुड, वेरी गुड। आ जाओ बच्चों। अब बच्चों हम लोग बात करते हैं, बात करते हैं एक बार डेफिनेशंस के बारे में बात करते हैं। तो देखो लंबाई पता है कितनी, मतलब कि अगर मैं तुम तुमसे पूछूं कि लंबाई की डेफिनेशन क्या है, हाँ भाई लंबाई की, बस करिए मैम, इतने में ही थक गए, बस इतनी से जान थी क्या, खत्म है? Madam ji I am too excited बेटा जी, madam ji I am too excited और फिर खत्म। बोलो, अरे यार डेफिनेशन तो सुन लो, लिखवा नहीं क्योंकि कहीं पूछ नहीं जाएंगी, बस जानकारी के लिए सुन लो। बच्चों लंबाई पता है एक मीटर लंबाई पता है कितनी होती है? तो बच्चों मैं तुम्हें बता दूं कि भैया जो है प्लेटिनम इरिडियम की एक छड़ है, ठीक है। तो बच्चों प्लेटिनम इरिडियम की एक छड़ है जो कि फ्रांस में रखी हुई है, तो भैया पेरिस में रखी हुई, सॉरी शायद पेरिस में जगह भूल रही हूँ मैं। तो बच्चों प्लेटिनम इरिडियम की एक छड़ है बेटा। अब देखो ये हमारी क्या हम कह सकते हैं, हमारी जो है दो मेटल से मिलकर मिलकर के बनी हुई है, है ना। तो बच्चों प्लेटिनम इरिडियम की छड़ पर हमारे जो है दो चिन्ह लगे हुए हैं, उन दोनों चिन्हों के बीच की जो दूरी है वो बेटा जी क्या है, एक मीटर लंबाई है, उसको हम लोग कहते हैं एक मीटर लंबाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड। वहीं पर बेटा जी हमारे पास जो द्रव्यमान है बेटा, द्रव्यमान की वही डेफिनेशन है कि वो जो छड़ है उस छड़ का जो एक भाग है, एक हिस्सा है, उसको हम लोग मानते हैं कि ये क्या है, एक किलोग्राम है। अब देखो बच्चों ये क्या है बेटा, बेसिकली हमने क्या करे, मानक मान लिए हैं। अब मान लो तुम कहो कि नहीं भैया हम अपने हाथ को एक लंबाई मानेंगे, एक मीटर लंबाई मानेंगे, तो एक बात बताओ, तुम्हारे हिसाब से एक मीटर लंबाई तुम्हारा ये हाथ है। अब किसी का हाथ छोटा हो सकता है, किसी का हाथ बड़ा हो सकता है। अब कोई कह रहा है कि नहीं भैया हम तो एक लाठी के बराबर एक मीटर मानेंगे, हम तो एक लाठी के बराबर एक मीटर मानेंगे। तो बच्चों इसलिए हम लोगों ने क्या करे, मानक डिसाइड कर लिया। इंटरनेशनली बच्चों हमने क्या करे, मानक डिसाइड कर लिया। अब बच्चों मानक बेसिकली क्या होते हैं कि हमने जो है एक छोटा सा हिस्सा डिसाइड कर लिया कि इतने को हम बोलेंगे एक मीटर, इतने को हम बोलेंगे एक सेंटीमीटर। तो बच्चों ये जो है हम लोग बेसिकली कह सकते हैं हमारे पास तभी पद्धतियां निकल के सामने आई, तभी बच्चों हमारे पास क्या हुई, अलग अलग पद्धतियां निकल के सामने आई। क्या ये बात सबको समझ में आ गई? पक्का समझ में आ गई? हाँ बेटा क्या बोल रहे हो, आई बराबर क्यू अपॉन टी होता है मैम, आई बराबर क्यू अपॉन, बेटा इससे कहना क्या चाहते हो, बेटा इससे कहना क्या चाहते हो, हम्म इससे कहना क्या चाहते हो, जल्दी बताओ, इससे कहना क्या चाहते हो, कहना क्या चाहते हो बेटा, हम्म क्या बच्चा क्या कहना चाहते हो भैया, क्या कहना चाहते हो? मैम आई बराबर क्यू अपॉन टी होता है तो इससे आप मतलब कि अरे ये कह रहे हो क्या, अरे यार पागल हो गए हो क्या यार। बेटा यार देखो मेरी बात सुनो पहले, देखो ये मेरी बात सुनो पहले, क्यू बराबर क्या था बेटा, क्यू बराबर था एन इंटू, यही जरा सुन लो यार, क्यू बराबर एन इंटू ई था। टी बच्चों क्या है, देखो ध्यान से देखो बच्चों, टी हमारी क्या है, एक अलग हमारे कह सकते हैं मूल राशि है, ठीक है। लेकिन देखो यार मेरी बात सुनो पहले, इसको हम लोगों ने विद्युत धारा को बेटा जी हम लोगों ने मूल राशि की ही श्रेणी में रखा हुआ है, किसी और राशि से मिलके ये नहीं बनी हुई है, है ना। Q बराबर n इंटू ई, जहां बच्चों n हमारी क्या होती है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है, आवेश की मात्रा है ये Q, है ना बेटा। किसी दूसरी भौतिक राशि से मिलके नहीं बन रही है विद्युत धारा, किसी दूसरी भौतिक राशि से मिलके नहीं बन, जैसे बच्चों हमारा बल था वो बेटा द्रव्यमान और त्वरण है ना, इन दोनों देखो द्रव्यमान एक हम कह सकते हैं अलग मूल राशि है, त्वरण बच्चों क्या है एक अलग व्युत्पन्न राशि है ना, वो त्वरण भी क्या है बच्चों हम लोग उसको तोड़ रहे थे। तो देखो यार ध्यान से देखो कितनी जो है बेटा, देखो यार कितनी सारी जो है अपने को मूल राशियां मिल रही थी कि त्वरण बराबर वेग में परिवर्तन बटे समय, फिर वेग बराबर विस्थापन बटे समय। तो बच्चों विद्युत धारा को हम लोग मूल राशि की श्रेणी में ही रखते हैं, ये अभी से नहीं है, ये हमेशा से है। बिल्कुल, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो बेटा ये है हमारी भौतिकी में सात मूल राशियां। पहली है लंबाई, दूसरी है द्रव्यमान, तीसरा है समय। बच्चों हमारी जो क्लासिकल फिजिक्स है उसमें हम लोग इन तीनों का ही बहुत ही ज्यादा यूज करने वाले हैं, है ना बेटा। लंबाई, द्रव्यमान और समय, मैंने आपको बताया भी था कि सबसे पहले हमने इन तीनों के बारे में ही बात करना शुरू किया था। इसके बाद बच्चों विद्युत धारा, टेम्परेचर, ज्योति तीव्रता, पदार्थ की मात्रा।
अब बच्चों हमें एक बात समझ में आ गई है कि अगर हमारे पास मूल राशियां हैं, हमारे पास भौतिक राशियां हैं और हमारे पास पूरक राशियां हैं, तो अब बच्चों जरूरत पड़ती है किसकी? मात्रक की जरूरत पड़ती है। किसके बच्चों जरूरत पड़ती है बेटा? हमारे जो है मात्रकों की जरूरत पड़ती है। पड़ेगी कि नहीं पड़ेगी पहले इतना बताओ। हाँ अच्छा पहले मुझे एक बात बताओ, ऐसा क्यों होता है लेक्चर नंबर वन में एकदम से 400 बच्चा देख रहा होता है, लेक्चर नंबर टू में एकदम से गायब क्यों हो जाते हो तुम लोग? हैं बेटा देखने आते हो क्या कि हाँ चैप्टर नंबर इस, इस चैप्टर में क्या होने वाला है, या फिर सेकंड जो लेक्चर नंबर टू होता है उसमें इतना तुम लोगों की इंटरेस्ट कम क्यों हो जाता है? जबकि जैसे जैसे लेक्चर आगे बढ़ेगा इंपॉर्टेंस वैसे वैसे आगे हमारे जो है टॉपिक्स की बढ़ती जाएगी। जो ये टॉपिक है इतना इंपॉर्टेंट है, है ना भैया? पहले चैप्टर में तो केवल बताया जाता है, लड़की देखने आए हो क्या कि हाँ लो देख लेते हैं, शक्ल सूरत नहीं अच्छी लग रही है, अरे जाओ चले जाते हैं। हैं बेटा लड़की थोड़ी देखने आए हो क्या? चैप्टर नंबर वन का जब कोई भी चैप्टर शुरू किया, लेक्चर नंबर जो वन है एकदम से भीड़ आ गई, अरे यार हाँ चैप्टर आ रहा तो नया, नया चैप्टर शुरू हो रहा है, लेक्चर नंबर टू में गायब हो गए हैं, क्यों? मतलब कुछ भी हाथ धो रखी यार तुम लोगों ने। चलो आ जाओ फटाफट से, हम्म चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। पहले इस क्वेश्चन का आंसर दो, इसके बाद आगे बढ़ूंगी। तो किसी राशि की माप को पूर्णतः व्यक्त करने के लिए किन किन बातों का ज्ञान होना आवश्यक है, पहले तुम बताओ। अगर मान लो, मैंने तुम्हें उस दिन एग्जाम्पल भी दिया था कि अगर आपको मैं दुकान भेजूं और आपको चावल लाने के लिए बोलूं और तुम दुकानदार के सामने केवल जाकर के बोलो भैया इतने चावल चाहिए इतने, वहां पर तुम ना बिल्कुल भैया तुमसे पूछ रहे हैं कि बेटा कितने चावल चाहिए, है ना, इतनी भीड़ खड़ी हुई है, तुम वहां पूरी भीड़ के सामने करो हमें इतने चावल चाहिए, इतने चावल दो, इतने चावल चाहिए, क्या होगा बेटा? पहले तो तुम्हें भैया भगा देंगे, दूसरा में भीड़ भी मारेगी, है ना, एग्जैक्टली। तो बच्चों हमें बताना पड़ेगा कि भैया हमें दो किलोग्राम चावल चाहिए या हमें दो ग्राम चावल चाहिए। तो यानी कि एग्जैक्टली, यानी कि बच्चों जो हमारी भौतिक राशि द्रव्यमान है, चाहे द्रव्यमान हो चाहे लंबाई हो बच्चों कोई भी, है ना, तो बेटा जी उसको हम लोग कह सकते हैं उसकी जो पूर्णतः माप है, जो पूर्णतः व्यक्त करने का तरीका है, वो कब कंप्लीट होगा, फिर वो कब पूरी तरह से व्यक्त होगी, जब बच्चों परिमाण होगा और बेटा क्या होगा, उसका यूनिट होगा, मात्रक होगा। तो यहां पर बच्चों आपको याद रखना है कि कोई भी भौतिक राशि हो बेटा, कोई भी भौतिक राशि, उस भौतिक राशि को पूर्णतः व्यक्त करने के लिए बच्चों हमें जो है दो बातें पता होनी चाहिए बेटा। पहला तो हमें नंबर पता होना चाहिए और बच्चों अगला हमें यूनिट पता होनी चाहिए, परिमाण और मात्रक पता होना चाहिए। क्या ये बात सबको समझ में आ गई है?
हाँ वेरी गुड बच्चों, वेरी गुड। तो बच्चों परिमाण तो हम पता कर लेंगे। अब बच्चों बात है यहाँ पर मात्रक की। अब बेटा मात्रक क्या होता है, UNITS क्या होते हैं? हाँ UNITS क्या होते हैं, मात्रक क्या होते हैं, जरा एक बार समझते हैं। मैं आपको बहुत ही छोटे छोटे से एग्जाम्पल से समझाऊंगी, आपको एक बार में समझ में आ जाएगा। वेरी गुड बच्चों, वेरी गुड। तो यहाँ पर मात्रक की परिभाषा लिखी है, किसी भौतिक राशि के माप के लिए निश्चित और मान्यता प्राप्त मानक। बेटा इस बात को समझो, इस बात को समझो, अगर इसको समझ लोगे तो तुम्हें प्रॉपर समझ में आ जाएगा कि किसी भी भौतिक राशि की माप के लिए निश्चित और मान्यता प्राप्त मानक उस राशि का मात्रक कहलाता है। बच्चों जरा इस बात को आप ऐसे समझना, आप इसको ऐसे समझना कि आप मान लो एप्पल लेने जा रहे हो, ठीक है, आप मान लो सेब खरीदने गए, ठीक है, ध्यान समझना, ध्यान समझना। मान लो आप सेब खरीदने गए, है ना, लेट सपोज बच्चों हमारे जो एप्पल थे, बच्चों कुछ कुछ भैया सेब बड़े भी आते हैं, कुछ कुछ छोटे आते हैं। अब मान लो आप जो है कश्मीरी एप्पल खरीदने गए, ठीक है, कश्मीरी सेब आप खरीदने गए हो, है ना। अब बच्चों जब आप कश्मीरी सेब खरीदने गए तो बेटा कश्मीरी जो सेब है वो इतने बड़े हैं, और आपने देखा कि हमारे एक किलो में जो है ये छह एप्पल इतने बड़े बड़े चढ़े हैं, है ना। तो बच्चों हमारे दिमाग में एक बात ये फिट हो गई कि यार अगर मैं इतने बड़े बड़े, अगर मैं इतने बड़े बड़े छह एप्पल चढ़ाऊंगा तो मुझे क्या मिल जाएगा, एक किलो वो सामान मिल जाएगा। भाई बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? बात समझ में आ रही है कि नहीं? मैं एक छोटी सी बात समझा रही हूँ। मान लो हमें पता नहीं, मान लो हमने जो है ये मान लो एक किलोग्राम भी तुम हटा लो, है ना बच्चों। सपोज करो हम लोग आदि मानव है, है ना। अरे यार कुछ देर के लिए आदि मानव बन जाओ बेटा, कुछ देर के लिए आदि मानव बन जाओ, ठीक है, कुछ देर के लिए आदि मानव बन जाओ। बन गए आदि मानव, आदि मानव बने कि नहीं बने पहले इतना बताओ। बन गए आदि मानव, है ना। अब हमें कुछ नहीं पता है ना, हम किलो जानते हैं ना हम ग्राम जानते हैं, हम कुछ नहीं जानते। हमें इतना पता है कि एक किलो टोकरी हमें एप्पल भर के अपनी जो है दोस्त को देने हैं, है ना। अब बच्चों हम क्या करेंगे, हमने देखा कि जो हमारी एक टोकरी है उसमें इतने बड़े बड़े छह एप्पल आ गए। तो अब तुम्हारे दिमाग में क्या भरेगा, तुम्हारे दिमाग में ये भरेगा कि इतने बड़े बड़े, इतने बड़े बड़े छह एप्पल मिलकर के हमारी एक टोकरी को फिल कर दे रहे हैं। तो क्या बच्चों मैं ये नहीं बोल सकती हूँ कि ये हमारा एक मानक है, ये हमारा एक मानक हो गया, ये हमारा एक मानक हो गया। हम अगर किसी को भी एक टोकरी फल देंगे तो कैसे देंगे, जब उसमें इतने बड़े बड़े छह एप्पल आ जाएंगे। हमें इतना पता है कि हमारी इस एक टोकरी में ये छह एप्पल आ रहे हैं।
बात समझ में आई कि नहीं आई? बहुत बढ़िया। अब सपोज करो कि अब तुम्हें अंगूर मिल गए, है ना। अब मान लो फल सेब का वही सीजन चला गया, अंगूर भरने हैं, तो अब बच्चों क्या होगा? अब बच्चों तुमने देखा, तुमने बच्चों लेट सपोज तुमने देखा अंगूर हमारे छोटे छोटे से हैं। अब तुमने देखा कि भाई हमारे जो है मान लो बच्चों कुछ करीब डेढ़ सौ अंगूर मान लो, तुमने देखा कि हमारी एक टोकरी डेढ़ सौ अंगूर से भर रही है। इतने बड़े बड़े डेढ़ सौ अंगूर क्या हो रहे हैं, हम जब भर दे रहे हैं तो क्या हो रहा है, हमारी एक टोकरी भर जा रही है। तो बच्चों इसका मतलब क्या हुआ, अब हमारे दिमाग में अंगूर के लिए क्या आ गया, इतने बड़े इतने बड़े बड़े मानक आ गया। मतलब हमने क्या करा, हमने इतने एक पीस अंगूर को मानक मान लिया कि इतने बड़े बड़े इतने बड़े बड़े जब हम डेढ़ सौ अंगूर डालेंगे तो हमारी एक टोकरी फल तैयार हो जाएगा। तो मानक का मतलब समझ रहे हो, बात समझ में आ रही है मैं तुमसे क्या बताना चाह रही हूँ कि तुम बस, हम तो भैया आदि मानव, हमें तो कुछ पता ही नहीं है ना। तो बच्चों ये हम क्या कर रहे हैं, ये हम अपने दिमाग में मान रहे हैं किसी भी चीज को कि यार हम अगर इतनी चीज हमें किसी को देनी है तो इतनी बड़ी अगर वो है तो वो छह देंगे, अगर इतनी छोटी है तो हम क्या देंगे, डेढ़ सौ देंगे। तो बच्चों ये एक बड़ा सा एप्पल और ये छोटा सा अंगूर, बच्चों ये क्या हो गया, ये मानक हो गए। ये क्या हो गए, मानक हो गए। उसी प्रकार से बच्चों अब हम जब आगे बढ़े हुए तो हमने क्या करा, अब बच्चों मान लो कि कोई चालाक आदमी है, अब भैया उसने क्या करा, वो कह रहा है कि हम हमारे हमारी एक टोकरी में तो जो है सात फल आते हैं, है ना। अब बच्चों मान लो चालाक व्यक्ति कोई हुआ तो वो क्या कह रहा है, वो तो कह रहा है कि नहीं भैया इतने बड़े बड़े जो है मान लो जो है सात आम आ रहे हैं हमारे टोकरी में, तब हम मानेंगे कि भैया हमारी टोकरी फिल हो गई है, तभी हम तुम्हें पैसे देंगे। तो बच्चों अब अगर तुम एक दिमाग लगाओ तो क्या सबका मानक अलग अलग नहीं हो सकता? भाई तुम अंगूर मान रहे हो, कोई सेब मान सकता है, कोई इतना बड़ा पत्थर मान सकता है, कोई इतना बड़ा पत्थर मान सकता है। तो सभी के मानक क्या हो गए, अलग अलग हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं? अरे यार बोलो हाँ कि ना। अब पता लगा कोई एक किलो, तुमने बोला एक किलो चावल किसी का इतना आ रहा है, किसी का इतना आ रहा है, किसी का इतना ही आ रहा है एक किलो चावल। क्या ये बात समझ में आ रही है? वेरी गुड वेरी गुड। तो बच्चों अब हमने क्या करे बेटा, हमने मात्रक बनाए, है ना, कि भैया एक किलो हमने बना लिया कि भैया एक किलो इतना ही एक किलो होगा या एक ग्राम इतना ही होगा। तो बच्चों ये क्या है, ये बेटा जी अलग अलग पद्धतियों में हमने अलग अलग मानक बना लिए हैं ताकि बच्चों हम सब के लिए क्या हो जाए, चीजें इजी हो जाएं। क्या हो जाए बच्चों, चीजें इजी हो जाएं। यहाँ पर देखो बच्चों तभी दिया गया है डेफिनेशन है बेटा जी, देखो तभी यहाँ पर दो चीजें मेंशन है। पहला निश्चित, ताकि वो मतलब कि सभी के लिए बच्चों क्या है, सभी के लिए कांस्टेंट है। अब ऐसा नहीं कि एक किलो चावल तुम लेने गए तो तुम्हारे एक किलो चावल में एक बोरा चावल आ रहा है, हम लेने गए तो हमारे एक किलो चावल में ढाई सौ, मतलब इतने से चावल आ रहे हैं। क्या ये बात समझ में आ रही है?
पक्का समझ आ रही है? Very good very good very good, बहुत ही बढ़िया। अब बच्चों हमने देख लिया मात्रक की परिभाषा। तो बच्चों जैसे हमारे पास, बच्चों जैसे हमारे पास तीन प्रकार की भौतिक राशियां हैं बेटा, उसी प्रकार से क्या होंगे हमारे पास तीन प्रकार के मात्रक होंगे। तो बच्चों हमारे पास पहला मात्रक क्या होगा? मूल मात्रक, यानी कि बच्चों मूल राशियों के जो मात्रक होंगे वो मूल मात्रक कहलाएंगे। वेरी गुड बेटा। वहीं पर बच्चों जो व्युत्पन्न राशियां हैं उनके मात्रक क्या कहलाएंगे? व्युत्पन्न मात्रक कहलाएंगे। और जो पूरक राशियां हैं उनके बेटा मात्रक क्या कहलाएंगे? पूरक मात्रक कहलाएंगे। यहां तक सबको क्लियर है कि नहीं क्लियर है बेटा? काहे बातें कर रहे हो बेटा, हैं? बातें करने के लिए बेटा ये क्लास मिलती है क्या, हैं? आराम से जो है बातें आराम से पूरे दिन भर कर लिया करो। चौबीस घंटे में जो है एक घंटा तुमसे मांग रही हो, तुम लोगों से एक घंटा नहीं दिख रहा, देख मतलब कि एक घंटा तुम लोग नहीं दे सकते हो। हाँ, एक घंटा यार हमसे बातें कर लो, मेरे क्वेश्चंस का जवाब सुन लो, हमसे बात कर लो, है ना, जो मैं बोल रही हूँ मेरी बात सुन लो। एक घंटा तुम लोग नहीं झेल सकते हो हमको, है? चलो बहुत ही अच्छे, बहुत ही अच्छे। अच्छा अब बच्चों यार ध्यान से देखना, अब अगर हमारे पास सात मूल राशियां हैं तो ब-, तो बच्चों उन सात मूल राशियों के क्या होंगे? हमारे पास सात मूल मात्रक हैं। बेटा व्युत्पन्न मात्रक क्या है? हम लोग बच्चों मूल मात्रकों की सहायता से क्या करेंगे? मूल मात्रकों की सहायता से ही बच्चों हम लोग जो है अन्य मात्रकों को डिराइव कर रहे होंगे, प्राप्त कर रहे होंगे। जैसे बच्चों मान लो अगर तुम्हें बेटा क्षेत्रफल का मात्रक ज्ञात करना हो, बताओ जरा क्षेत्रफल का मात्रक क्या होता है? कमेंट करो क्षेत्रफल का मात्रक क्या होता है, जल्दी बताओ। अर्चना चौरसिया मैडम जी आप हमें बहुत ही अच्छी लगती हैं। बेटा हम अच्छे लगे चाहे ना लगे, लेकिन क्लास अच्छी लगनी चाहिए और तुमसे पढ़ाई होनी चाहिए। जल्दी जल्दी जल्दी। सेंटीमीटर स्क्वायर। <clears throat> देखो बेटा काजल ने कहा कि भैया मैडम जी क्षेत्रफल का जो है अगर आप आयत की बात कर रहे हो तो आयत का क्षेत्रफल मान लो लंबाई गुणे चौड़ाई, है ना। अब बच्चों लंबाई का बेटा जी क्या होगा बेटा जी मात्रक क्या होगा बेटा? लंबाई का मात्रक मीटर बेटा, चौड़ाई बेटा मात्रक में क्या है मीटर, तो हम क्या बोलेंगे क्षेत्रफल का बेटा जी क्या हो गया मीटर स्क्वायर हो गया। हो गया कि नहीं हो गया? वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया। अरे हाँ सेंटीमीटर स्क्वायर तो मान लो, है ना, लेकिन यहाँ पर मैं बात कर रही हूँ, जरा ध्यान से देखो कि यार देखो बच्चों हमारा जो क्षेत्रफल है, है ना बेटा, जो हमारा क्षेत्रफल है ये, ये कैसी राशि है? व्युत्पन्न राशि है, है ना बेटा, ये व्युत्पन्न राशि है। अब जो हमारा मीटर स्क्वायर है बच्चों ये क्या है? ये व्युत्पन्न मात्रक है। जरा बच्चों ध्यान देना, बल का मात्रक बताओ बच्चों, बल का मात्रक क्या होता है? बल का मात्रक क्या होता है? बल का मात्रक क्या होता है? कमेंट करो। बल का मात्रक, थोड़ा सा टफ चलते हैं, बल का मात्रक बताओ।
वेरी गुड भैया, जो बल है बेटा जी, वो क्या होता है बेटा? तो बेटा बल बराबर होता है द्रव्यमान गुणे त्वरण। बल बराबर द्रव्यमान गुणे त्वरण होता है। बेटा द्रव्यमान का मात्रक क्या है? किलोग्राम है। बेटा त्वरण का मात्रक क्या है? मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। तो क्या मैं ये कह सकती हूँ कि जो हमारा बल है, जो उसका मात्रक है बेटा, किलोग्राम मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर, क्या ये बेटा जी व्युत्पन्न मात्रक नहीं है? है ये व्युत्पन्न मात्रक। ये जरा ध्यान से देखो बच्चों, ये दूसरे मूल मात्रकों से मिलके बन रहा है। बन रहा है कि नहीं बन रहा है? दूसरों पर निर्भर कर रहा है। वेरी गुड बेटा। बुग्गू कह रही मैडम जी ये टॉपिक बोरिंग लग रहा है बेटा, क्या करें बताओ बच्चा, है? अब टॉपिक को बेटा जी इंटरेस्टिंग कैसे बना सकते हैं? ऐसे जब पढ़ोगे तो इंटरेस्टिंग लगेगा, समझोगे नहीं तो बेटा जी फिर तो कुछ भी नहीं इंटरेस्टिंग लग सकता है। वेरी गुड। आज बच्चों आगे बढ़ते हैं, पूरक मात्रकों के बारे में पढ़ेंगे। तो बच्चों पूरक मात्रकों के पहले बच्चों हम लोग जरा यहाँ पर आ, एक काम करते हैं, पहले मात्रकों की पद्धतियां देख लें। बताओ, देख लें मात्रकों की पद्धतियां पद्धतियां, या फिर चलो पहले एक बार पढ़ ही लेते हैं, एक साथ पढ़ते हुए चलते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे ना। चलो तो बच्चों जरा ध्यान से देखना, तो हमारे पास अगर सात मूल राशियां, एक बार सातों मूल राशियों के मात्रक लिख लिया जाए फटाफट से, तो हम लोग वहां पर लिखो, मैं यहाँ पर लिख रही हूँ। पहले हम लोग मूल मात्रक जो है हमारे उनको लिख लेते हैं, उसके बाद बच्चों व्युत्पन्न मात्रक लिख लेंगे, मात्रकों की पद्धतियां लिखेंगे, उसके बाद फटाफट से डेफिनेशंस देखेंगे, इंपॉर्टेंट डेफिनेशन। तो बच्चों हमारी जो सबसे पहली जो मूल राशि है वो है लंबाई, है ना बेटा। इसका एस, इसका जो मात्रक है बच्चों वो क्या है? मीटर भी मैं ऐसा ही नहीं बोल रही हूँ, अभी तुम्हें पता नहीं है, है ना। बहुत ही अच्छे बच्चों। इसके बाद बेटा हमारा क्या है? द्रव्यमान। बच्चों द्रव्यमान का मात्रक क्या होता है? किलोग्राम होता है, जिसको हम कीटा किससे दर्शाते हैं? ऐसे केजी से दर्शाते हैं। अगला बच्चों हमारा क्या है? समय। समय का मूल मात्रक बच्चों समय का जो मात्रक है वो क्या है? सेकंड। इसको हम लोग एस से दर्शाते हैं। वेरी गुड। इसके बाद बच्चों है हमारा विद्युत धारा। जल्दी जल्दी, ये देखो सातों आपको याद होने चाहिए प्रॉपर, ये सातों याद होने चाहिए आपको। वेरी गुड बेटा। सेकंड को एस ई सी नहीं लिखते हैं, इसका सिंबल बच्चों एस होता है, स्मॉल एस होता है, सेकंड को एस ई सी नहीं लिखोगे। वेरी गुड बेटा। इसका मात्रक होता है एम्पियर, इससे बच्चों हम दर्शाते हैं ए से। वेरी गुड बेटा। इसके बाद बच्चों हमारा क्या है? ताप, है ना। इसके बाद बच्चों हमारा क्या है बच्चों? ताप। बेटा ताप को हम दर्शाते हैं, ताप का जो मात्रक है बच्चों वो क्या है? केल्विन है, है ना। इसे हम दर्शाते हैं के से। क्या ये बात सबको समझ में आ रही है? वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया बेटा। इसके बाद क्या है बच्चों? ज्योति तीव्रता। ज्योति तीव्रता बेटा इसका मात्रक क्या है? कैंडेला। इसको बच्चों हम दर्शाते हैं सीडी से, स्मॉल सी स्मॉल डी। और लास्ट में है पदार्थ की मात्रा, पदार्थ की मात्रा।
और बेटा पदार्थ की मात्रा का जो मात्रक है वो है मोल, और इसे हम दर्शाते हैं एम ओ एल से। ये सारे आपको याद होने चाहिए, पक्का समझ में आ गया? बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छे। कांदा नहीं है बेटा, कैंडला है। कांदा पता है क्या होता है? मुंबई में बोलते हैं प्याज को कांदा बोलते हैं, है ना। और मैंने पहली बार सुना था वेलकम मूवी में, जो बोलता है आलू ले लो कांदा ले लो, <laughs> तभी मैंने उसे पता चला था। चलो आ जाओ, वेरी गुड वेरी गुड। आगे बढ़ेंगे बच्चों, अब बात करते हैं व्युत्पन्न मात्रा की। तो अभी तो जैसे हमने कुछ एग्जाम्पल्स देखे, थोड़े से एग्जाम्पल्स और ले लेते हैं, नोट कर लेना, नोट करते चलना। व्युत्पन्न मात्रक में जैसे बच्चों ध्यान से देखो, जो वेग का बेटा मात्रक है वो क्या है? वेग का मात्रक क्या है बच्चों? प्याज नहीं, कांदा अलग होता है बेटा, तो हमें नहीं पता होगा बेटा, हमें नहीं पता होगा भाई, हो सकता हमने गलत गलत देख लिया हो। अब आज से काफी दिन पहले बेटा जी देखा था हमने मूवी है। चलो यहाँ पर आओ बच्चों, कांदा छोड़ो यार, वेग को पकड़ो बच्चों। वेग, वेग का मात्रक क्या होता है बेटा? तो वेग का मात्रक होता है मीटर प्रति सेकंड। बेटा मीटर प्रति सेकंड क्या है? ये बेटा व्युत्पन्न मात्रक है। बहुत ही अच्छे। जैसे बच्चों मान लो त्वरण, बेटा त्वरण का मात्रक क्या है? मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। तो बच्चों ये भी क्या है बेटा? ये भी हमारा व्युत्पन्न मात्रक है, है ना बेटा। हम दूसरे जो है मात्रकों से मिल करके इसको बना रहे हैं, तो ये क्या हो गया बेटा? ये हो गया व्युत्पन्न, जो किसी से मिल करके बना हुआ है, ये डिपेंड कर रहा है। आ गया समझ में? हाँ, very good very good very good very good. हाँ, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। जैसे बच्चों मान लो हमारा जो है कार्य का मात्रक, बेटा कार्य का मात्रक क्या होता है? जल्दी कमेंट करो फटाफट से। कार्य का मात्रक क्या होता है? जल्दी, कार्य का मात्रक क्या होता है बेटा? वेग का मात्रक तो बचपन में पढ़े थे, क्लास नाइन्थ में पढ़े थे, है ना। कार्य का मात्रक क्या होता है भाई? देखो कार्य का क्या था? बल, बेटा बल गुणे विस्थापन था, याद करो, है ना। तो बच्चों कार्य हमारा था बल गुणे विस्थापन। तो बेटा इसे हम, हम न्यूटन मीटर भी बोल देते हैं, है ना। और बच्चों इसको जूल भी बोल देते हैं। एक मात्रक बच्चों हमारा जूल भी है, एक जूल बराबर एक न्यूटन मीटर होता है। हम्म बच्चों जूल वैज्ञानिक हैं एक, ठीक है। तो बच्चों इस प्रकार से ये क्या है? हाँ वेरी गुड। तो इस प्रकार से बच्चों क्या है, ये हमारे व्युत्पन्न मात्रक हो गए। अब बेटा जी बात करते हैं पूरक मात्रकों की। तो बच्चों हमारे पास जो है दो पूरक मात्रक हैं, दो पूरक मात्रक हैं बेटा। एक है हमारे पास रेडियन और दूसरा है स्टेरेडियन। इसके बारे में बच्चों मैं आपको आगे पढ़ाने वाली हूँ। इसके पहले जरा हम लोग एक बार मात्रकों की पद्धतियां देख लेते हैं, उसके बाद साथ में ही डेफिनेशन बताऊंगी, क्योंकि लंबा एक मीटर की डेफिनेशन, एक किलोग्राम की डेफिनेशन, एक सेकंड की डेफिनेशन आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। वेरी गुड बेटा, वेरी गुड। आ जाओ बच्चों यहाँ पर, हाँ मात्रकों की पद्धतियां। तो बच्चों सबसे पहली जो हमारी पद्धति है, हाँ वेरी गुड, बिल्कुल। तो बच्चों जो सबसे पहली हमारी पद्धति है बेटा वो है सीजीएस पद्धति, है ना। बेटा सीजीएस पद्धति में क्या है, देखो बच्चों एक बात और, जैसे कि मैंने आपको बताया कि हम लोग लंबाई, द्रव्यमान और समय इन तीनों को ही सबसे ज्यादा पढ़ने वाले हैं, है ना। बच्चों सबसे ज्यादा हम लोग किसको पढ़ेंगे, लंबाई, समय और बेटा जी द्रव्यमान, इन तीनों को ही सबसे ज्यादा पढ़ने वाले हैं। और मैंने आपको बताया भी था कि बेटा जी स्टार्टिंग में सबसे पहले इन्हीं तीन राशियों का ही, जो लंबाई, द्रव्यमान, समय, इनका ही हमने सबसे पहले यूज किया था, इस्तेमाल किया था। इसलिए बच्चों सीजीएस पद्धति, एमकेएस पद्धति, जितनी पद्धतियां हैं उसमें बेटा जी हम लोग इन तीनों को ही देखते हैं कि किस प्रकार से निरूपित किया जाता है। वेरी गुड, आ जाओ बच्चों। तो बेटा सीजीएस पद्धति में जो लंबाई है बेटा इसको हम लोग किस में मापते हैं, सेंटीमीटर में मापते हैं। वेरी गुड, लंबाई को बच्चों मापते हैं हम लोग सेंटीमीटर में। बेटा जो द्रव्यमान है उसको मापते हैं ग्राम में। बेटा किसमें, ग्राम में। जी भी लिख देते हैं, केवल जी भी लिख दिया जाता है। बेटा समय को मापते हैं सेकंड में। वहीं पर बच्चों जो हमारी अगली पद्धति है वो है एमकेएस पद्धति। बेटा एमकेएस पद्धति में द्रव्यमान को बच्चों हम लोग किसमें लेते हैं बेटा, द्रव्यमान को बेटा हम लोग लेते हैं किलोग्राम में, लंबाई को लेते हैं मीटर में, और बच्चों समय को हम लोग लेते हैं सेकंड में। क्या ये बात समझ में आ गई? Very good, very good, very good. बच्चों बेसिकली सीजीएस से हमने एमकेएस पद्धति में क्यों चूज किया, एक बार बच्चों बताती हूँ आपको। आप जरा ये सोचो कि अगर मान लो हमें ये बताना हो कि मान लो दिल्ली से कानपुर की जो रोड है वो कितनी लंबी है, मान लो बहुत जो लंबी लंबी दूरियां अगर हमें उनको बताना हो, अगर तुम सेंटीमीटर में बताने जाओगे तो जरा सोचो कि डेटा कितना ज्यादा बढ़ जाएगा। हाँ बच्चों बिल्कुल सही कहा, डेटा हमारा बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। तो बच्चों सोचो कितने सारे जीरो जीरो हो जाएंगे, जो हमारी संख्या है वो कितनी बड़ी हो जाएगी, कैलकुलेशन में प्रॉब्लम होगी। तो इसलिए बच्चों हम लोग क्या करते हैं, इसलिए बच्चों हम लोगों ने क्या करा, एमकेएस पद्धति ढूंढ निकाली। वेरी गुड, हाँ बिल्कुल बच्चों वेरी गुड। आज बच्चों हमारी अगली पद्धति है चोर पद्धति, है ना बच्चों। अगली पद्धति कौन है, चोर पद्धति, जिसको हम लोग, जिसको मैं बोलती हूँ चोर पद्धति, पर असल में वो है एफपीएस पद्धति। इसे बच्चों हम लोग ब्रिटिश पद्धति भी कहते हैं। क्या कहते हैं, ब्रिटिश पद्धति भी कहते हैं। आपको बताऊंगी अभी कि इसमें, इसको हम लोग चोर पद्धति के नाम से क्यों जानते हैं। हाँ हाँ, अगर ध्यान से देखना बच्चों, जो हमारी एफपीएस पद्धति है बेटा, इसमें जो हमारी लंबाई है उसको फुट में मापते हैं। आपने बच्चों देखा होगा ना, अभी भी हमारे यहाँ काफी लोग बोलते हैं कि यार मतलब कि जो हमारा खेत है वो इतना फुट लंबा है, या फिर अगर तुमसे कोई जनरली पूछे कि तुम्हारी लंबाई कितनी है तो तुम क्या बोलोगे? तुम बोलोगे भैया हम जो है पाँच फुट लंबे हैं, या फिर हम छः फुट लंबे हैं, या फिर हम जो है पाँच फुट इतने इंच लंबे हैं। तो यानी कि बच्चों जो यहाँ पर लंबाई है बेटा उसको हम लोग किस में मापते हैं? वेरी गुड बेटा, लंबाई को हम लोग मापते हैं फुट में। बेटा जो द्रव्यमान है उसको मापते हैं पाउंड में, है ना। अभी भी हम लोग यूज करते हैं कि जैसे मानो कि बच्चा पैदा होता है तो डॉक्टर ये बोलता है कि इतने पाउंड का बेबी है, है ना। तो बच्चों पाउंड में क्या करते हैं, द्रव्यमान को मापते हैं। और एक अच्छी बात यह है कि समय को सेकंड में ही मापते हैं, क्योंकि सेकंड किसी, अ, समय किसी के बस का है नहीं। समय में आदमी क्या ही चुरा लेगा, है ना, समय में आदमी क्या ही चुरा लेगा। सही बात है कि नहीं सही बात है? वेरी गुड। अब बच्चों ये चूंकि ब्रिटिश पद्धति और इसमें बहुत सारी कमियां थी, इसमें बहुत सारी कमियां थी बच्चों, इसलिए जो है आज हम लोग इसका इस्तेमाल करते भी नहीं हैं। अब बेटा जी मान लो कहीं पर सेंटीमीटर चल रहा है, कहीं पर लंबाई मीटर में चल रही है, कहीं पर लंबाई फुट में चल रही है। अब भैया जनता परेशान, जब बच्चों जो है आपस में देश विदेश जो है एक दूसरे को सामान जो है आयात निर्यात करने लगे तो बड़ी समस्या आ रही है। पता लग रहा है उनका जो है एक मीटर इतना लंबा है, हमारा एक सेंटीमीटर इतना छोटा है, समझा नहीं आ रहा। पहले आदमी कैलकुलेट कर रहा है कि अच्छा हमारा जो है एक मीटर में हमारे कितने सेंटीमीटर होंगे, वहां पे बेचारा कैलकुलेट कर रहा है कि एक फुट कितना बड़ा होगा। तो बच्चों इस तरह से क्या हुआ कि बड़ी समस्या आ रही थी, बहुत प्रॉब्लम आ रही थी। अरे बोलो हाँ कि ना? अरे यार एक बात बताओ, आप लोग ही बताओ, परेशानी होगी कि नहीं होगी? बिल्कुल। हमें क्या चाहिए बच्चों? हमें ये चाहिए ना, आसान भाषा में चाहिए। अब तुम मान लो कहीं जाओ, अब जैसे मान लो हम लोग जब इंडियंस कहीं जाते हैं तो बड़ी प्रॉब्लम आती है। मान लो कि कोई तुमसे पूछे भैया तुम्हारी फीस इतने डॉलर है, तुम्हें इतने इतने डॉलर पैसा मिलेगा। अब हम पहले बुद्धि दौड़ाएंगे, अच्छा एक डॉलर में इतने रुपए हैं तो अच्छा इतने डॉलर में इतने रुपए हुआ। तो बच्चों एक प्रॉब्लम नहीं, एक मतलब प्रॉब्लम वाली बात वाली मैं बात बता रही हूँ, बहुत ही बढ़िया। तो बच्चों क्या हुआ, हाँ बिल्कुल वी वांट जस्टिस, बिल्कुल सही कहा बेटा। तो जस्टिस को प्राप्त करने के लिए ही क्या करा गया, एसआई पद्धति को लॉन्च किया गया। तो भैया अब जो है देश विदेश के जो है सारे वैज्ञानिक आए, है ना, और बच्चों एक प्रॉपर सम्मेलन हुआ और वहां पर बच्चों एसआई पद्धति बनाई गई, है ना। इसे बेटा हम लोग इंटरनेशनल पद्धति भी कह सकते हैं, अंतरराष्ट्रीय प्रणाली भी कह सकते हैं। बिल्कुल बच्चों बिल्कुल। तो यानी यार ये कौन कह रहा है कि यार मैं तो वीडियो रोक करके चैट कर रही हूँ। वाह बेटा वाह, बहुत बढ़िया बेटा है। क्लास को बेटा तुम क्या कर रही हो, तुम यहाँ पर है WhatsApp बना के रखा है, बताओ क्लास को WhatsApp बना के रखा है। वो कह रही है कि मैं वीडियो पॉज करके फिर चैट कर रही हूँ। वाह बेटा बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया।
वेरी गुड बेटा, बहुत अच्छे बेटा, क्या बात है, हैं? बस बेटा यही यही इतना ही जुनून चाहिए बात करने का, बस इतना ही जुनून तुम रखो बात करने का, फिर तुम देखना तुम्हारे नंबर कैसे धड़ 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 नीचे होते हैं। बस इतनी ही इतनी ही शिद्दत और इतने ही मन लगा के बेटा बात करो तुम, और फिर तुम अपना रिजल्ट देखना। वो दिन दूर नहीं है कि दो दिन, दो साल बाद जो है बेटा जी तुम लोगों का भी जो है सब्जी मंडी में एक सब्जी का ठेला होगा, अपना ही ठेला होगा बेटा, कोई वो दिन बिल्कुल दूर नहीं है। बस इसी शिद्दत के साथ वीडियो को रोक करके चैटे करो तुम, इसी शिद्दत के साथ तुम चैटे करो, तुम चैटे, हाँ चैटे करो तुम। अच्छा चलो, एक बच्ची बोल रही है मैम होमवर्क कहाँ से मिलेगा, तो बच्चों ध्यान से देखना, जैसे ही तुम देखो तुम्हारी जो है कमेंट बॉक्स में एक लिंक पिन होगा, जैसे ही क्लिक करोगे वहां पर प्रॉपर एक वहां पर फॉर्म पूरा खुल के आएगा, सारे क्वेश्चंस वहीं पर ही होंगे, बस तुम्हें जो सही ऑप्शन है उस पर क्लिक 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 करते जाना है, सबमिट करना है, ओटीपी आएगा, ओटीपी बता देना, ठीक है। ये वेरिफिकेशन के लिए है कि ताकि जो है सही बच्चे ही को ही जो है ये प्रॉपर उसका फॉर्म फिल हो पाए, है ना। और मैं तभी आपको अपना नंबर, तभी आपको रिजल्ट बता पाऊंगी जब मेरे पास नंबर मतलब कि प्रॉपर नाम होगा, ठीक है। तो जैसे ही आप लॉगिन करोगे, जैसे ओटीपी बताओगे, वैसे ही क्या होगा, आपका जो फॉर्म है वो फिल हो जाएगा, वहां पर रिजल्ट भी आपको देखने को मिल जाएगा कि कितने क्वेश्चन सही हैं आपके, कितने क्वेश्चन गलत हैं। बहुत ही अच्छे। यहाँ पर बच्चों आ जाओ, एसआई पद्धति को देख लो बेटा। एसआई पद्धति में हमने क्या किया, लंबाई को हमने बेटा जी क्या करा, ना तुम्हारा फुट ना जो है तुम्हारा सेंटीमीटर, हम लेंगे मीटर। बहुत ही बढ़िया बच्चों। वहीं पर जो हमारा द्रव्यमान था, ना पाउंड ना ग्राम, सीधा किलोग्राम बेटा, किलोग्राम। और बेटा समय तो कह रहा है कि भाई मेरे को तो कोई पकड़ ही नहीं सकता, अपन तो पहले से ही सेकंड है। तो बच्चों समय तो ऑलरेडी सेकंड में है ही। बहुत ही बढ़िया। तो बच्चों ये है हमारा एसआई पद्धति, जिसको हम लोग आज देश भर के लोग जो है देश दुनिया में यही हम लोग यूज कर रहे हैं। अब फटाफट से डेफिनेशन देख लो, ये बहुत ही ज्यादा बच्चों इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, और आपकी जो समतल कोण और घन कोण है उनकी डेफिनेशन तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फटाफट से बच्चों देखना जरा, एक मीटर लंबाई है कितनी बच्चों? देखो एक मीटर जो है ना उसकी अलग अलग परिभाषाएं हैं। कहीं पर आपको प्रकाश तरंगों की जो है डेफिनेशन मिल जाएगी, कहीं पर किसी ने जो है घड़ी का, मैंने अलग अलग डेफिनेशन देखी थी, पर सबसे जो आसान और जो सही डेफिनेशन जो मुझे लगती है वो बेटा ये लगती है कि जो एक मीटर लंबाई है वो क्या है, एक मानक मीटर वो लंबाई है जो फ्रांस देश की राजधानी पेरिस में रखी हुई प्लेटिनम इरिडियम की जो बेटा छड़ है उस मिश्र धातु की छड़ पर बने दो चिन्हों के बीच की दूरी है, जबकि छड़ का जो टेम्परेचर है वो ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड है। यानी कि बच्चों हमारी एक मीटर जो लंबाई है बेटा वो क्या है, फ्रांस देश में जो पेरिस में बेटा जी वहां पर क्या रखी है, एक प्लेटिनम इरिडियम की छड़ रखी है बेटा। यहाँ पर जो है इन्होंने मिश्र धातु इसलिए ली है ताकि जंग वंग ना लगे, है ना, और जो आपको पता तो है ही बेटा ऑक्सीकरण कम हो जाएगा, ऑक्सीकरण जो रेट है वो धीमा हो जाएगा बेटा। टेम्परेचर जीरो डिग्री सेल्सियस ही है। आपको पता है कि जैसे हम लोग टेम्परेचर को चेंज करेंगे बेटा मेटल्स जो है बेटा जी क्या होते हैं, बढ़ते और घटते हैं ना, आपको पता तो है ही है कि लंबाई बेटा जी परिवर्तन हो जाएगा जैसे हम लोग लंबाई को चेंज करेंगे। वेरी गुड। तो बच्चों प्लेटिनम इरिडियम की जो छड़ है उसमें जो दो चिन्ह लगे हुए हैं उन चिन्हों के बीच की दूरी को हमने मान लिया एक मीटर। वेरी गुड। अब बच्चों आ जाओ एक किलोग्राम। तो बेटा जी ये वही वाली छड़ है, कोई दूसरी छड़ नहीं है, वही बेटा जी है फ्रांस में पेरिस के पास सेवरिस में स्थित अंतरराष्ट्रीय मापतोल ब्यूरो। बेटा ये वही अंतरराष्ट्रीय मापतोल ब्यूरो है जहां पर ये मीटिंग बुलाई गई थी एसआई पद्धति के लिए, ये वही वाला ब्यूरो है, ये सीआईडी का ब्यूरो नहीं है। ये बेटा जी पेरिस के पास सेवरस में स्थित अंतरराष्ट्रीय मापतोल ब्यूरो में रखे किलोग्राम के अंतरराष्ट्रीय आदि प्रारूप प्लेटिनम इरिडियम मिश्र धातु से बने सिलेंडर के एक किलोग्राम के बराबर। यानी बच्चों सिंपल सी बात यह है कि जो वहां पर हमारी छड़ रखी हुई है उस बेटा जी जो छड़ है उस बच्चों छड़ का जो द्रव्यमान है उसको हमने मान लिया है एक किलोग्राम। ना तुम्हारा सेब, ना मेरे अंगूर, ना किसी के आम, ना किसी का पत्थर, हमने उस छड़ का जो द्रव्यमान है उसको मान लिया है एक किलोग्राम। अरे भैया बोलो हाँ कि ना? अरे यहां तक क्लियर है, पक्का क्लियर है? अरे साइड हो जाऊंगी यार, कहो तो क्लास छोड़ के चले जाएं, हैं, हट जाएं, बिल्कुल बाहर निकल जाएं, बोर्ड से बाहर निकल जाएं। बहुत बढ़िया, हाँ वेरी गुड, यहां तक सबको क्लियर हो गया, पक्का क्लियर हो गया, वेरी गुड। अब बच्चों आ जाओ एक सेकेंड बेटा जी, एक सेकेंड क्या है ध्यान से देखना बच्चों। तो एक सेकेंड वो अंतराल है बेटा, वो टाइम पीरियड है जिसमें सीजियम 133 परमाणु घड़ी के हमारे जो है 9 करोड़, एक तो मैं इसको इतनी बार पढ़ती हूँ मैं फिर भी भूल जाती हूँ, नौ अरब नौ अरब उन्नीस लाख नहीं नहीं नौ अरब उन्नीस करोड़ छब्बीस लाख छब्बीस लाख इकतीस हजार सात सौ सत्तर बार कंपन करती है। अरे बाप रे, इसको पढ़ने मेरी सांस फूल जा रही है भाई। बिल्कुल बच्चों एक सेकंड क्या है, एक सेकंड वो टाइम पीरियड है बेटा, एक सेकंड वो टाइम पीरियड है जो सीजियम जो हमारी घड़ी है ना, उस सीजियम घड़ी में सीजियम परमाणु नौ अरब उन्नीस लाख छब्बीस हजार, अच्छा नहीं नहीं नहीं, नौ अरब उन्नीस करोड़ छब्बीस लाख इकतीस हजार सात सौ सत्तर बार कंपन करता है। ये वो टाइम पीरियड है। सबको समझ में आ गया? याद रखने की जरूरत नहीं है, पूछा नहीं जाएगा, बस आपको पता होना चाहिए, जनरल नॉलेज के लिए है।
याद रहेगा पक्का? यहां तक क्लियर है? नोट कर लो जल्दी, जिसको नोट करना है नोट कर लो जल्दी से, फटाफट से, जल्दी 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 नोट कर लो जिसको नोट करना है। नोट नोट कर लिया? पक्का नोट कर लिया? डन, वेरी गुड। अब बच्चों आते हैं रेडियन क्या होता है। तो बच्चों जो हमारा रेडियन है बेटा वो है, वो है बेटा जी समतल कोण का, समतल कोण का मात्रक। इसे बच्चों बोलते हैं प्लेन एंगल या बेटा सीधे एंगल भी बोल सकते हैं। अब बच्चों कोण क्या होता है? तो बेटा कोण और कुछ नहीं बल्कि दो रेखाओं का जो झुकाव है, है ना। जैसे मान लो ये दो उंगलियां हैं, तो अब ये दो जो उंगलियां हैं ये कितना आपस में झुकी हुई हैं, है ना, या फिर कितना इनके बीच में झुकाव है। तो हम बच्चों क्या कहेंगे, ये बेटा देखो ये जो है झुकाव, इसको बेटा हम लोग बोलते हैं एंगल। बेटा क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं एंगल। अब बच्चों सोचने वाली, हाँ बिल्कुल सोचने वाली बात यह है कि आखिरकार हमने इसको पूरक मात्रक में क्यों नहीं रखा, मतलब पूरक मात्रक में ही क्यों रखा, व्युत्पन्न मात्रक या फिर हमने मूल मात्रक में क्यों नहीं रखा, है ना। क्वेश्चन बच्चों ये है। तो बच्चों देखो जो हमारा बेटा जो कोण होता है, बेटा कोण का जो फॉर्मूला होता है बेटा वो होता है कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या, है ना। बेटा कोण बेटा बराबर क्या होता है, बेटा कोण बराबर होता है चाप बटे त्रिज्या। बच्चों चाप बच्चों मान लो हमारी लंबाई है, बेटा त्रिज्या हमारी आर है। अब अगर देखा जाए तो बच्चों लंबाई का मात्रक भी मीटर है, लंबाई का मात्रक भी मीटर है, और त्रिज्या का बेटा त्रिज्या भी क्या है, छोटी सी लंबाई ही है। अब दोनों का ही मात्रक मीटर मीटर हो गए। अगर देखा जाए तो बच्चों ऐसे तो ये कट गए, ये तो बेटा मात्रक हीन हो गया, इसका तो कोई मात्रक ही नहीं है फिर तो। हाँ बिल्कुल, तो बच्चों ये तो प्रॉब्लम वाली बात हो गई। तो बच्चों हमने क्या करा, इसका हमने एक अलग मात्रक रखा और हमने इसको पूरक राशि की श्रेणी में रख दिया, क्योंकि ना तो ये बेटा जी मूल राशि है, ना ही ये मूल राशियों से मिलकर बन रही है। वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया। तो बच्चों देखो फॉर्मूला यही है हमारा, कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या। तो बच्चों हमने इसका मात्रक क्या रखा बेटा, हमने जो है इसका मात्रक रख दिया रेडियन, है ना। बच्चों इसका मात्रक क्या रखा, रेडियन रखा, और इसको बच्चों हम लोग आर ए डी से दर्शाते हैं। क्या ये बात सबको समझ में आ गई है? बोलो हाँ कि ना, जल्दी बताओ, क्या ये बात सबको समझ में आ गई है? पक्का बेटा इतना लेट कौन होता आशीष, क्लास खत्म होने वाली है, अब आप आए हो। हम्म चलो बच्चों देखो इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है जो तुम्हें याद रखना है कि 180 बराबर हम लोग मानते हैं पाई रेडियन, ठीक है बेटा जी, हमारा जो 90 डिग्री है बेटा वो क्या हो जाएगा, पाई बाई टू रेडियन हो जाएगा। इसी प्रकार से बच्चों जो है हम लोग 360 बराबर 2 पाई रेडियन मानते हैं ना, तो कहीं कहीं पर हम लोग आगे अभी ये यूज करने वाले हैं, तो आपको पता होना चाहिए, सही है, आपको पता होना चाहिए कि आखिरकार जो है ये जो अगर हम लोग 180 की जगह पाई रेडियन लिख रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि ये किसकी वैल्यू लिखी हुई है। लिख लोगे, पता चल गया, वेरी गुड। अब बच्चों बात करते हैं एक स्टेरेडियन की। तो बच्चों ये हमारे घन कोण का मात्रक होता है। अब बच्चों घन कोण क्या होता है, है ना। अब अगर घन कोण को समझना है तो बच्चों आपको पहले तरबूज खाना पड़ेगा। तरबूज का सीजन भी आ गया है, है ना। हमारे कानपुर में तो बच्चों लोगों को भरोसा कम होता है ना, मतलब कि ऐसा लगता है मान लो मेरी मम्मी, मान लो मेरी मम्मी हो गई या जो वहाँ की औरतें हैं उनको लगता है कि दुकानदार लूटने के लिए ही बैठा है। वो दुकानदार लगाएगा चार सौ रुपये तो मम्मी बोले कि सौ रुपये में देना दो, नहीं तो हम जा रहे हैं। मतलब ये तो बहुत ही कम रेट लगा दिया। मान लो अगर कोई चीज़ चार हजार की तो मम्मी कहेगी भैया बगल वाला तो छह सौ की दे रहा है। मतलब उनके दिमाग में बसा हुआ है, उनके दिमाग में बसा हुआ है कि दुकानदार इन्हें ही लूटने के लिए बैठा है। बिल्कुल बच्चों बिल्कुल। उसी प्रकार से, उसी प्रकार से जब भी पपीता लेने जाएंगे, हाँ, या फिर तरबूज लेने जाएंगे तो दिमाग में बसा हुआ है कि दुकानदार जो है खराब चीज देने की कोशिश कर रहा है। तो हमारे यहाँ, हाँ बिल्कुल, हमारे यहाँ बच्चों लोग क्या करते हैं, वो टांकी लगवाते हैं। कहोगे टांकी क्या है? टांका नहीं है, टांकी है, ठीक है, टांकी बिल्कुल। तो बच्चों बेसिकली क्या होगा, भैया पापा बोलते हैं भैया तरबूज सही है, तो वो बोलता है कि भाई साहब है तो बिल्कुल सही। पापा कह रहे हम कैसे बात में भरोसा करें कि तरबूज लाल है, तो वो क्या करेगा, वो छोटा सा ऐसे कुछ पीस निकाल के, भैया ये देखो, पापा ने देखो अरे ये तो बहुत ही लाल है। पापा एकदम खुश कि हाँ तरबूज अब तो बढ़िया है, ठीक है। दर्शाते कहीं कहीं पर लोग इसे थीटा से दर्शा देते हैं बच्चों, कहीं कहीं पर इसको ओमेगा से भी दर्शाया जाता है। बेटा ओमेगा बराबर होता है ए बटे आर स्क्वायर, है ना। देखो जो ये वाला पार्ट है, ये वाला, इसकी त्रिज्या वाली बात हो रही है, ठीक है। वेरी गुड बच्चों, वेरी गुड। तो ओमेगा बराबर ए बटे आर स्क्वायर, यहां पर अगर तुम फॉर्मूला देखोगे तो बेटा यहां पर लिखा हुआ है डी ओमेगा बराबर डी ए बटे आर स्क्वायर। अब बच्चों इस डी का मतलब क्या होता है, तो बच्चों इस डी का मतलब होता है डिफरेंशिएशन, यानी कि बहुत ही छोटा, बहुत ही छोटा पार्ट। अभी मैं आगे तुम्हें पढ़ाऊंगी इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन, तो तुम्हें समझ में आएगा। बच्चों डिफरेंशिएशन मतलब कि बहुत ही जो छोटा पार्ट है उसका, मतलब जो है उसका एरिया, ठीक है बेटा, बहुत ही छोटे पार्ट का area. Very good, very good बच्चों एक बात और, जो हमारा घन कोण है बेटा इसका मात्रा क्या है, स्टेरेडियन है, इसे हम लोग एस आर से दर्शाते हैं। और ये आपके काम आएगा क्लास ट्वेल्थ में, जब बच्चों हम लोग गॉस की प्रमेय पढ़ेंगे, जब हम लोग पढ़ेंगे गॉस की थ्योरम, तब बेटा ये आपके काम आएगा। सही है क्या ये बात सबको समझ में आ गई? पक्का समझ में आ गई? बोलो हाँ कि ना, पक्का?
Very good very good very good. कि इनमें से कौन सी भौतिक राशियों का जो युग्म है वो एक ही इकाई को प्रदर्शित करता है। बच्चों बहुत ध्यान से सुनना, इलेवेंथ में आ गए हो तो थोड़ा सा आपको अच्छा क्वेश्चन मैंने दिया है, है ना। नाइन टेंथ नहीं कि एकदम से देखा और आंसर कर दिया, थोड़ा सा सोचना पड़ेगा। और मुझे लगता है कि आप लोग सोचने समझने के लिए अब बड़े हो चुके हो, बहुत ही अच्छे। जल्दी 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 सोच समझ के आंसर करना। इनमें से कौन सी भौतिक राशि का जो युग्म है वो ऐसा है जो एक ही इकाई को प्रदर्शित करता है, यानी जिसके दोनों के ही जो मात्रक हैं वो समान हैं, है ना, दोनों के ही मात्रक समान हैं। सोच लो। चलो आगे बढ़ेंगे। मैं अभी आंसर नहीं बता रही हूँ, आंसर एक साथ बताऊंगी, आंसर एक साथ डिस्कस करूंगी। मैं बिल्कुल तुम्हें छोड़ रही हूँ ऐसे ही, है ना। ए या बी या सी या डी, ठीक है, अपना आंसर तुम देखना। मुझे यहाँ पर पोल में दिख रहा है कि बहुत सारे बच्चों ने ऑप्शन नंबर ए बोला है, आंसर लास्ट में बताऊंगी। सो सेकंड क्वेश्चन इज, इनमें से कौन सा व्युत्पन्न मात्रक है? लास्ट क्लास में मैंने बताया था कि व्हाट इज डिराइव्ड UNITS या फिर डिराइव्ड मात्रक क्या होते हैं, व्युत्पन्न मात्रक क्या होते हैं। द्रव्यमान, लंबाई, समय या आयतन, इनमें से कौन से, uh, कौन सा व्युत्पन्न मात्रक है? सही जवाब देना बच्चों, बिल्कुल सही जवाब चाहिए। और बच्चों एक बात और, अगर क्लास को रेगुलर अटेंड नहीं करोगे बेटा कुछ समझ नहीं आएगा। ये क्लास टेंथ नहीं है कि हाँ आधा देखा आधा बाद में देख लेंगे, या फिर अभी पढ़ लेते हैं, या लेक्चर नंबर वन तो देख लिया, आप लेक्चर नंबर टू यार एक हफ्ते बाद देखेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। ऊपर से यार हफ्ते में दो ही तो क्लास होती है फिजिक्स की, यार मंडे और थर्सडे क्लास होती है, तुमसे दो क्लास नहीं ली जा रही, और पूरे चौबीस घंटे में एक घंटा तुमसे नहीं पढ़ा जा रहा। हाँ चलो आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे। मैं इसको भी यहाँ पर आंसर बाद में बताऊंगी। ओके, ऑप्शन नंबर डी पे चालीस परसेंट बच्चे बोल रहे हैं। ओके लेट्स सी, आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सी पद्धति सिर्फ द्रव्यमान, लंबाई और समय के मात्रक पर आधारित नहीं है? याद करो बच्चों, हमने इससे पिछली कक्षा में हमने पद्धतियां पढ़ी थी। हमने पढ़ा था एमकेएस पद्धति, सीजीएस पद्धति, एफपीएस पद्धति और एसआई पद्धति, है ना। तो फटाफट से बताओ इनमें से ऐसी कौन सी पद्धति है जिसमें जो है द्रव्यमान, लंबाई और समय के मात्रक पर आधारित नहीं है वो पद्धति। जल्दी सही जवाब चाहिए, ओनली राइट आंसर्स। सोच समझ लो, सोच समझ लो। आंसर नहीं बताऊंगी अभी, आंसर बताऊंगी थोड़ी देर में, एक साथ बताऊंगी आंसर्स।
ओके, 50% बच्चे बोल रहे हैं ऑप्शन नंबर सी। ओके, थोड़ा सा इंतजार करो, थोड़ा सा इंतजार करो, आगे बढ़ेंगे। नाभिकीय त्रिज्या मापने का सही मात्रक है। बच्चों ये आपकी फिजिक्स में बहुत बार यूज होगा, बताऊंगी नहीं क्या क्योंकि मैं आंसर लास्ट में ही बताऊंगी। नाभिकीय त्रिज्या मापने का सही मात्रक है नाभिक, नाभिक की त्रिज्या, रेडी जो जो न्यूक्लियस, जो अपना न्यूक्लियस होता है उसकी त्रिज्या, न्यूक्लियाई जो है रेडियस। बता दो आंसर, रुको जरा सब्र करो, रुको जरा सब्र करो, आंसर बताएंगे भैया, आंसर बताने के लिए तो आए भाई। चलो बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। और एंगस्ट्रॉम पे बच्चे काफी सारे जा रहे हैं, 44% रिजल्ट जा रहा है एंगस्ट्रॉम पर। ओके ओके ओके, चलो ऑप्शन नंबर जो लास्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस पद्धति में बल का मात्रक न्यूटन है? अच्छा, इस न्यूटन पर बहुत सारे बच्चों ने पिछली कक्षा में मेरे ऊपर प्रश्न चिन्ह उठाया था। अरे मैडम जी आप तो न्यूटन का अरे बल का मात्रक आपने गलत बताया है। अरे मैडम जी आपने तो बल का मात्रक ही गलत बता दिया। कुछ देर के लिए तो मुझे लगा कि भाई मैं गलत फिजिक्स पढ़ा रही हूँ क्या, फिर मुझे पता लगा कि अरे यार बच्चे यहाँ पर कुछ और बोल रहे हैं आप। और बच्चों इस कंफ्यूजन को मैं आज ही क्लास में दूर करूंगी, इसी क्वेश्चन में दूर करूंगी, सो that आप बिल्कुल आपके जो दिमाग है थोड़ा सा सोच पाए। और बच्चों याद रखना क्लास 11th में आ गए हो, थोड़ा सा सोचने की क्षमता बढ़ाओ, थोड़ा सा आगे तक का सोचो, दूर का थोड़ा सोचना सीखो। बहुत ही अच्छे, बहुत ही अच्छे, बहुत ही अच्छे। मैडम थोड़ा गांव का भाषा बोल दीजिए, मजा आ जाएगा। है बेटा, गांव की भाषा सुनने आते हो कि आप फिजिक्स पढ़ने आते हो? हैं चलो लास्ट क्वेश्चन, एसआई पद्धति में मूल मात्रकों की संख्या कितनी है? ऑप्शन नंबर सी। ओके हाँ मैडम जी इसका पीडीएफ कहाँ मिलेगा बेटा? इसका पीडीएफ तुम्हें मिलेगा, टेलीग्राम चैनल है हमारा Doubtnut class tenth Hindi medium. अभी वो टेंथ हिंदी मीडियम ही चल रहा है बिकॉज वहां पर सारे जो है तुम लोग भी टेंथ से इलेवेंथ में ही तो आए हो ना, सो इसलिए अभी हम लोग वहां पर ही सारी एक्टिविटी कर रहे हैं। जल्दी जल्दी जल्दी, इसका सही आंसर क्या है? इसके बाद बच्चों रिजल्ट की घड़ी आने वाली है। नहीं मिलता है मैडम जी, नहीं मिलता है। मैम डेली क्लास क्यों नहीं लेते हो बेटा? क्योंकि डेली क्लास हमारी आगाज बैच में होती है, इसलिए डेली क्लास यहाँ पर हम लोग पास बेटा जी टीचर तो एक ही है ना यार, टीचर हम चार थोड़ी हो जाएगा कि हमने आत्मा अलग अलग भेज दी। हाँ अरविंद जी अब आप जा सकते हैं, अब आप बिल्कुल फ्री हैं। चलो बहुत बढ़िया, भाभी जी का फोन आ रहा है, मैं समझ रही हूँ। अरे कोई बात नहीं, जाइए जाइए अरविंद जी, अरे भाभी जी बस गुस्सा नहीं होनी चाहिए, है ना। चलो हमारे बच्चे कमेंट में भी आंसर कर देंगे। चलो बच्चों आगे स्टार्ट करते हैं अपने आंसर्स के साथ, उसके बाद पढ़ेंगे कि आखिरकार विमा क्या होती है, विमाएं क्या होती हैं, विमीय सूत्र क्या होता है, विमीय समीकरण क्या होता है। चलो सो बच्चों सबसे फर्स्ट जो क्वेश्चन था वो ये था कि कौन सी भौतिक राशियों का जो युग्म है, यानी कि जो कौन सी ऐसी दो भौतिक राशियां हैं जिनकी इकाई एक ही, यानी कि UNITS एक ही है। बच्चों जरा ध्यान से देखो, ऊष्मा बेटा हीट अलग चीज है, तापमान बेटा अलग चीज है, दोनों बेटा मात्रा क्या है, अलग अलग है। तापमान का बेटा मात्रा क्या होता है, केल्विन होता है, डिग्री सेल्सियस में प्रदर्शित करते हैं।
बच्चों ऊष्मा बेटा जी, ऊष्मा बेटा जी मात्रक क्या होता है? जूल होता है मेरे लाल। आ जाओ फटाफट से बेटा। तापमान टेम्परेचर अलग चीज है बेटा, मोल पदार्थ की मात्रा होती है मोल मेरे लाल। बेटा पदार्थ की मात्रा अलग चीज है, टेम्परेचर अलग चीज है बेटा। विशिष्ट ऊष्मा अलग चीज होती है, ऊष्मा अलग चीज होती है। अभी तुम लोग आगे चल के पढ़ने वाले हो इलेवेंथ में ही बेटा। ऊष्मा और कार्य याद करो बेटा, ऊष्मा और कार्य मैंने समझाया था कि भाई वर्क क्या होता है, जितनी हमारे अंदर एनर्जी है बेटा, हम जितना ज्यादा काम करेंगे, थोड़ा सोचो अगर मैं तेजी से दौड़ना स्टार्ट कर दूं, मैं जितना तेज दौड़ूंगी उतनी ज्यादा बच्चों क्या होगी, हीट मतलब हम कह सकते हैं उत्पन्न होगी। जितना ज्यादा कार्य उतनी ज्यादा ऊर्जा और उतनी ही ज्यादा हीट जनरेट होगी। Option number C is the correct answer. Very nice, very nice. बच्चों ध्यान से देखना, इनमें से कौन सा व्युत्पन्न मात्रक है, ये सभी ने सही किया था। बच्चों हमारे पास सात मूल मात्रक हैं, उसके अलावा सभी बच्चों क्या हैं, व्युत्पन्न मात्रक हैं। द्रव्यमान, लंबाई, समय, बच्चों ये सब क्या हैं, ये सभी मूल मात्रक हैं। बट आयतन बच्चों क्या है, ये व्युत्पन्न मात्रक हम कह सकते हैं। आज बच्चों इनमें से कौन सा पद्धति सिर्फ द्रव्यमान, लंबाई और समय के मात्रक पर आधारित नहीं है? बच्चों हमारी एसआई पद्धति है ना बेटा, जो हमारी एसआई पद्धति है ये बच्चों द्रव्यमान, लंबाई और समय पर ही आधारित नहीं है। आपने अगर ध्यान दिया हो बच्चों तो देखो हमारे जो एसआई यूनिट्स है बेटा वो सबके क्या होते हैं, एक एक, देखो मान लो बच्चों सभी की जितनी भौतिक राशियां उनका सिंगल एसआई यूनिट होती है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि यार किसी की जो एसआई यूनिट है वो बिल्कुल अलग हो या फिर किसी की और हो, है ना, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो बच्चों जो हमारी एसआई पद्धति है वो बेटा जी सिर्फ और सिर्फ लंबाई, द्रव्यमान, समय पर जो है कह सकते हैं आधारित नहीं है। वेरी गुड बच्चों। नाभिकीय त्रिज्या, तो बच्चों याद रखना एक फर्मी, बच्चों एक फर्मी बराबर होता है टेन की पावर माइनस फिफ्टीन मीटर के। बच्चों ये बहुत बार आपके काम आएगा। फर्मी कहीं शब्द लिखा हुआ है समझ जाओ कि एक फर्मी का मतलब है दस की घात माइनस के पंद्रह मीटर। और बच्चों ये हमारी नाभिकीय त्रिज्या होती है। चलो मैम मैंने नहीं पढ़ा था सेकंड लेक्चर, बेटा कोई बात नहीं, सेकंड लेक्चर नहीं पढ़ा है कोई बात नहीं है, क्योंकि ये जो लेक्चर है वो अपने आप में यूनिक है, अपने आप में नया है। अगर आप पहली बार पढ़ने आए हो तब भी कोई दिक्कत नहीं है, है ना, क्योंकि बच्चों तो लेकिन अगर आपने इस लेक्चर को मिस कर दिया भाई तुम्हारा पढ़ना बेकार है, तुम ये मान लेना, क्योंकि विमा विमीय सूत्र पहला टॉपिक है जिसमें तुम कह सकते हो क्लास 11 की फिजिक्स हमारी स्टार्ट होने वाली है, बिल्कुल नया कॉन्सेप्ट हम लोग पढ़ने वाले हैं। आगे बच्चों निम्न में से किस पद्धति में बल का मात्रक न्यूटन है? तो बच्चों बल का एसआई मात्रक होता है न्यूटन। अच्छा बच्चों लास्ट क्लास में अगर याद हो तो बेटा मैंने बल का मात्रक लिखा था किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। बच्चों यार याद करो, याद करो यार वो दिन जब हमने तुम्हें पढ़ाया था न्यूटन का दूसरा नियम, न्यूटन का बेटा सेकेंड लॉ याद करो यार क्या था, एफ बराबर एम ए, एफ बराबर एम ए होता है कि नहीं होता है पहले बताओ। अरे मेरे लाल बोलो हाँ कि ना।
तुम लोग यार बोल नहीं रहे हो, बातें तुम लोगों से करने को हो, बोल दो केवल, हैं? यही सोचा हूँ क्रेजी बॉय बेटा बता रही हूँ बेटा, बातें मत करो बेटा यहाँ पर, बातें करनी है जाओ WhatsApp पे करो जाके बातें, मेरे सामने बातें मत करो बेटा। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, लेट हो गए कोई बात नहीं, बिल्कुल सही वक्त पे आए हो, सही वक्त सही टाइम सही जगह पर आए हो, वेरी गुड। तो हमारा बेटा मात्र फॉर्मूला क्या था, एफ बराबर एम ए, एफ बराबर एम ए था कि नहीं था? क्लास नाइन्थ की बात है बच्चों। हमारा बल का एसआई मात्रक क्या होता है, न्यूटन होता है, ठीक है। अब बच्चों यहाँ पर देखो जरा ध्यान से, द्रव्यमान का बेटा एसआई मात्रक क्या है, किलोग्राम। बेटा त्वरण का मात्रक क्या है, किलोग्राम मीटर प्रति, अ, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। तो हम क्या बोल सकते हैं, एक न्यूटन बराबर किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। तो गलती मत करना, ठीक है बेटा, गलती मत करना। न्यूटन को हम लोग ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, अब ये आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। वेरी गुड, चलो आ जाओ बच्चों। अगला कह रहे एसआई पद्धति में मूल मात्रकों की संख्या कितनी होती है? तो बच्चों हमारे पास सात मूल मात्रक हैं, ये तो हमने पढ़ लिया है। अब बच्चों शुरू करते हैं, आखिरकार विमाएं क्या होती हैं। बिल्कुल मैं आ जाती हूँ। हाँ, विमाएं क्या होती हैं, डायमेंशंस क्या होती हैं। यहाँ पर एक, बच्चों एक डेफिनेशन लिखी हुई है, किसी भौतिक राशि की जो विमाएं हैं वो उस राशि को व्यक्त करने के लिए मूल राशि पर लगाई जाने वाली घातें हैं। अब तुम्हें कुछ समझ नहीं आ रहा होगा ये क्या लिखा है। हाँ, नमरेंद्र कुमार ने पहले ही बोल दिया मैडम जी कुछ समझ नहीं आ रहा है, कुछ भी समझ नहीं पा रहा है, पल्ले ही नहीं पड़ रहा है। बच्चों ध्यान सुनना, अरे सुनो सुनो मैम समझ नहीं आया क्या है। अरे यार रुकोगे, समझाया है अभी, हैं समझाया है नहीं, तुम लोग अभी ऐसे ही जो है पहले से ही चीखने लगते हो। रुको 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 मैं समझाती हूँ। अच्छा बच्चों एक बात बताना, तुम लोग यहाँ पर मैं जो कुछ लिख रही हूँ और तुम लोग बताओगे ये मैं क्या लिख रही हूँ, ठीक है? अरे बोलो यस और नो। मैं यहाँ पर बोर्ड में कुछ लिख रही हूँ और तुम लोग कमेंट करोगे ये क्या लिख रही हूँ, ठीक है? सब लोग कमेंट करना। सिंबल्स में भी लिख दूंगी तब भी चलेगा, लाओ, लेकिन हिंदी में लिख देते हैं, आधों को सिंबल्स ही ना पता हो। आ, ध्यान से कमेंट करो, एक साथ कमेंट करना, जिसको जो भी समझ में आ रहा हो, जिसको जो भी समझ में आ रहा हो कमेंट करते जाना। हाँ, क्या लिखा हुआ है? वेरी नाइस, एग्जैक्टली। मीटर हो, सेंटीमीटर हो, किलोमीटर हो, पार्सेक हो, फर्मी हो, प्रकाश वर्ष हो, एंगस्ट्रॉम हो, या फिर मिलीमीटर हो। एग्जैक्टली बच्चों, एग्जैक्टली ये सब क्या है बच्चों, हम लोग माप तो लंबाई ही रहे हैं ना। अगर कहीं पर किलोमीटर लिखा होगा तुम्हारे दिमाग में सिर्फ और सिर्फ लंबाई हिट करेगी, कहीं पर एंगस्ट्रॉम लिखा होगा तो वहां पर तुम्हारे दिमाग में लंबाई हिट करेगी, पार्सेक लिखा होगा लंबाई हिट करेगी, प्रकाश वर्ष लिखा होगा लंबाई हिट करेगी। यानी कि बच्चों अगर देखा जाए एग्जैक्टली, अगर बच्चों देखा जाए तो ये हम इन सबको देख करके हमारे दिमाग में सिर्फ और सिर्फ बच्चों क्या आ रही है, सिर्फ और सिर्फ बच्चों क्या आ रही है, लंबाई आ रही है। जैसे कुंभकर्ण को सिर्फ और सिर्फ नींद आती थी, उसी प्रकार से बच्चों इसको देख करके हमें सिर्फ और सिर्फ लंबाई याद आती है। एग्जैक्टली। अब बच्चों अगर आप ध्यान से देखो तो बेटा मीटर जो है हमारा एसआई पद्धति में लिखा हुआ है, है ना बेटा, सेंटीमीटर सीजीएस पद्धति में लिखा हुआ है। बच्चों फर्मी जो है बेटा ये हमारा बहुत ही छोटी यूनिट में लिखा हुआ है, ठीक है। बच्चों जो एंगस्ट्रॉम है बेटा ये भी और छोटा हम कह सकते हैं यूनिट है लंबाई को मापने का। बच्चों जो प्रकाश वर्ष है इससे हम लोग बहुत लंबी खगोलीय दूरी मापते हैं, ठीक है भाई, ग्रहों के पिंडों के बीच की दूरी मापते हैं। एग्जैक्टली एग्जैक्टली। अब यार बच्चों ये अलग अलग पद्धति में लिखने वाली जो समस्या थी ना, इससे बच्चों वैज्ञानिक बड़े परेशान थे, साइंटिस्ट बड़े परेशान थे। वो कह रहे हैं, कोई कह रहा है मीटर, कोई कह रहा है नहीं भैया हमारा किलोमीटर लिखो, अब कोई कह रहा है भैया हमारा प्रकाश वर्ष लिखो, कोई कह रहा है नहीं हम तो एंगस्ट्रॉम में लिखेंगे। अब यह लड़ाई हो रही थी, तो साइंटिस्ट ने सोचा कि क्यों ना हम हर एक भौतिक राशि का, बच्चों बहुत ध्यान सुनना, उन्होंने सोचा क्यों ना हम प्रत्येक भौतिक राशि को ऐसे फॉर्मूले में लिखें जो इन सारी चीजों से परे हो, जो सभी पद्धतियों से दूर दूर तक जिसका कोई नाता ना हो। अगर लंबाई है तो वो लंबाई ही है, वो ना मीटर हो, ना सेंटीमीटर, ना मिलीमीटर, ना हेक्टोमीटर, ना डेकामीटर, ना डेसीमीटर, कुछ हो ना हो। अगर लंबाई है तो वो लंबाई ही है। यानी कि बच्चों हमारी जो विमाएं हैं, बेटा देखो विमाएं क्या होती हैं पहले बताती हूँ आपको। बच्चों विमाएं और कुछ नहीं बल्कि हम कहते, देखो हमें पता है कि हमारे पास सात मूल मात्रक हैं। जितने भी हमारे मूल जो है मात्रक हैं, जितने भी हमारे इन सातों के अलावा मात्रक हैं उनको हम लोग इनसे डिराइव कर सकते हैं। हमारे पास सात मूल राशियां हैं, अरे यार सात मूल राशियां उन्हीं के मात्रक मूल मात्रक कहलाते हैं। हमें इतना पता है कि किसी भी भौतिक राशि को हम इन मूल राशियों से क्या कर सकते हैं, डिराइव कर सकते हैं, व्युत्पन्न कर सकते हैं। ये बात सबको समझ आई कि नहीं आई? पहले बोलो, पहले बोलो। एग्जैक्टली, ये बात सबको समझ में आई? हाँ बच्चों, सात मूल राशियों के अलावा, सात मूल राशियों के अलावा हमारे पास जितनी भी भौतिक राशियां हैं, क्या हम उनको, क्या हम उनको इन सात मूल राशियों से प्राप्त कर सकते हैं? बोलो हाँ कि ना?
अरे कर सकते हैं, तभी तो व्युत्पन्न राशि हुई ना यार। एग्जैक्टली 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 तो बच्चों, अब हम क्या करने वाले हैं? अब हम सभी भौतिक राशियों को मूल राशियों के पदों में व्यक्त करेंगे। बच्चों, सबसे इंपॉर्टेंट बात सुनना, सबसे इंपॉर्टेंट बात सुनना। देखो, यहाँ पर लिखा हुआ है कि किसी भौतिक राशि का विमीय सूत्र वो व्यंजक होता है जो उस राशि में सम्मिलित मूल राशियों को प्रदर्शित करता है। बच्चों, सिंपल सी बात यह है कि हम प्रत्येक भौतिक राशि को, प्रत्येक भौतिक राशि को मूल राशि में व्यक्त करने वाले हैं। अब इसके लिए आपको एक इंपॉर्टेंट बात समझनी होगी। हाँ बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। फटाफट से बच्चों, पहले तो यहाँ पर जो है सातों मूल राशियां लिखो जल्दी से। बेटा सातों मूल राशियां कमेंट करो, सात के सातों मूल राशियां कमेंट करो जल्दी। सबसे पहले क्या है बच्चों? लंबाई, द्रव्यमान, जल्दी जल्दी कमेंट करो भाई। अरे यार फटाफट से कमेंट करो, नहीं तो अपनी कॉपी में लिखो, दोनों में से कुछ भी कर सकते हो। ये बेटा देखो, बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रही हूँ, यहीं से आपका समझ में हो, हाँ बेटा देखो यहीं से तुम्हारा समझ में आएगा कि विमा क्या होती है, विमाएं क्या होती हैं, विमीय सूत्र क्या होता है। फटाफट से, हाँ, लंबाई, द्रव्यमान, समय। बच्चों फिर क्या है? विद्युत धारा है कि नहीं है? उसके बाद बच्चों क्या है? तापमान है, पदार्थ की मात्रा है, है ना, और ज्योति तीव्रता। क्या बच्चों यही हमारे पास मूल राशियां हैं? एग्जैक्टली। अब बच्चों ध्यान से देखना बेटा, ध्यान से देखना, लंबाई को बेटा हम लोग किससे दर्शाएंगे? बेटा लंबाई को हम लोग दर्शाएंगे एल से। लंबाई को दर्शाएंगे बेटा किससे? एल से। किससे दर्शाएंगे? एल से दर्शाएंगे। पहले लिख लो, पहले लिख लो। लंबाई को बच्चों दर्शाते हैं हम लोग एल से, यानी बच्चों लंबाई को हम लोग इस तरह से रिप्रेजेंट करने वाले हैं। बेटा देखो सबसे पहली चीज क्या है? कोष्ठक होने चाहिए। जब भी हम लोग विमा या विमीय सूत्र लिखेंगे तो बेटा क्या होगा, हम लोग कोष्ठक के अंदर लिखेंगे, बेटा कैपिटल लेटर में लिखेंगे। एग्जैक्टली एग्जैक्टली बच्चों कोष्ठक के अंदर लंबाई को एल से दर्शाएंगे, द्रव्यमान को बच्चों किससे दर्शाएंगे बेटा? सॉरी सॉरी, द्रव्यमान को बेटा एम से दर्शाएंगे, सॉरी बेटा द्रव्यमान को हम लोग एम से दर्शाएंगे। बेटा समय को बेटा किससे दर्शाएंगे? बेटा समय को टी से दर्शाएंगे। एग्जैक्टली बेटा समय को हम लोग टी से दर्शाएंगे। वेरी गुड वेरी गुड। बच्चों विद्युत धारा को ए से दर्शाएंगे, बेटा तापमान को कहीं कहीं पर थीटा से और कहीं कहीं पर बच्चों कैपिटल के से भी दर्शाते हैं। क्या ये बात सबको समझ में आ रही है? जल्दी बताओ, क्या ये बात सबको समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? जल्दी बताओ। बेटा ज्योति तीव्रता का मात्रक क्या होता है? कैंडेला। इसको हम लोग बेटा सी से दर्शाएंगे। बेटा पदार्थ की मात्रा को मोल, ऐसे प्रॉपर लिखेंगे मोल। एग्जैक्टली, वेरी गुड।
Very good very good very good. हाँ तो यानी कि बच्चों अब हम लोग क्या करने वाले हैं, कहीं पर अगर अपने को लंबाई दिख जाएगी तो हम क्या करेंगे, हम बेटा मीटर, सेंटीमीटर, मिलीमीटर या फिर बच्चों किसी और चीज से रिप्रेजेंट नहीं करेंगे, वहां पर सीधे हम लोग इसको एल से दर्शाएंगे। द्रव्यमान कहीं दिखेगा तो एम से दर्शाएंगे, समय कहीं पर दिखेगा बेटा तो टी से दर्शाएंगे, विद्युत धारा होगी तो ए से दर्शाएंगे, तापमान होगा तो बेटा थीटा से दर्शाएंगे, पदार्थ की मात्रा बेटा अगर होगी तो किससे दर्शाएंगे, मोल से दर्शाएंगे, और ज्योति तीव्रता को बेटा स्मॉल सी से दर्शाएंगे। यहां तक क्या सबको समझ में आ गया? जल्दी हाँ बेटा फटाफट से फटाफट से फटाफट से, अगर यहां तक समझ में सबको आ गया है तो बच्चों हम लोग आगे बढ़ते हैं। जल्दी बताओ, वेरी गुड, जल्दी बताओ, जल्दी से, पक्का समझ में आ गया? हाँ वेरी गुड। चलो देखो अब अब ये हमें पता होना चाहिए। अब हम लोग देखो मेरी बात सुनो, अब हम लोग एग्जैक्टली करने क्या वाले हैं, हर एक फॉर्मूले को बेटा इन्हीं टर्म्स में लिखने की कोशिश करेंगे। बेटा कैंडेला, बेटा देखो मेरी बात सुनो, यहाँ पर, यहाँ पर मेरी बात सुना। अब तुम कैंडेला को छोड़ो, मोल को छोड़ो, तापमान को छोड़ो, क्योंकि बच्चों यांत्रिकी में, यांत्रिकी में यानी कि बच्चों जो हम लोग अभी फिजिक्स पढ़ रहे हैं, इसमें बेटा जी आपके ये तीन बहुत काम आने वाले हैं। इन्हें तीन को पकड़ो, इन्हें तीन को पकड़ो, लंबाई, द्रव्यमान और समय। अब बच्चों हम लोग क्या करने वाले हैं, जो नेक्स्ट स्टेप है बेटा वो है डायमेंशनल फॉर्मूला। आखिरकार विमीय सूत्र क्या होता है, ठीक है, आखिरकार विमीय सूत्र क्या होता है। बच्चों बहुत ध्यान से सुनना, मैं अभी प्रॉपर डेफिनेशन आपको दे दूंगी, पर मैं जस्ट अभी समझा रही हूँ, क्योंकि अगर देखो इसमें बेटा आपकी कुछ थ्योरी नहीं है, इसमें सीधे बेटा जी फॉर्मूले हैं, सीधे क्वेश्चंस हैं, सीधे क्वेश्चन से ही समझेंगे। हाँ बेटा सीधे क्वेश्चन से ही समझेंगे। बच्चों सुनना, विमीय सूत्र क्या होता है, तो किसी भी भौतिक राशि को, बच्चों मैं मैं फिर से बोल रही हूँ, किसी भी भौतिक राशि को, किसी भौतिक राशि को मूल राशि में जब हम व्यक्त करते हैं उसे ही बोलते हैं विमीय सूत्र। हाँ बेटा फिर से सुनना, कुछ नहीं है, किसी भौतिक राशि को, किसी भौतिक राशि को बेटा किसमें व्यक्त करना, किसी भौतिक राशि को बेटा जी हम लोग क्या कर रहे हैं, मूल राशि में व्यक्त करेंगे, मूल राशि में व्यक्त करेंगे, और बेटा जो वो फॉर्मूला होगा उसे बोलेंगे बेटा विमीय सूत्र। बच्चों विमा क्या होती है आपसे पूछेगा, हाँ बेटा विमा क्या होती है, विमा क्या होती है, तो बच्चों देखो विमा या विमाएं बेटा क्या होती हैं, तो इन मूल राशियों की घातें, बेटा अभी अभी बताऊंगी, कुछ समझ नहीं आएगा तुम्हें, जब तक क्वेश्चन नहीं करोगे तब तक कुछ समझ नहीं आएगा। मूल राशियों की घातें बेटा क्या कहलाती हैं, ये बेटा कहलाती हैं विमाएं। मैं स्टार्ट कर रही हूँ, क्वेश्चन से ही हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, क्योंकि बिना क्वेश्चन करे आपको समझ नहीं आएगा। जैसे बच्चों मान लो मुझे लंबाई का, बेटा बहुत ध्यान सुनना, पहला फॉर्मूला बता रही हूँ, बच्चों मान लो मुझे लंबाई को व्यक्त करना है, मैंने क्या बोला, हम लोग अभी स्टार्टिंग में जितनी भी भौतिक राशियां बच्चों लेंगे उनको बेटा जी हम लोग इनमें, इन तीनों में बेटा व्यक्त करने वाले हैं। बेटा किसमें व्यक्त करने वाले हैं? इन तीनों में व्यक्त करने वाले हैं। अब बच्चों अगर मुझे लंबाई का विमीय सूत्र लिखना है तो कैसे लिखूंगी? देखो बच्चों, देखो हर एक में क्या करोगे, एम, एल और टी, ये तो कॉमन रहेगा। बच्चों फिर से सुनना, हाँ बेटा मान लो मैं क्या कर रही हूँ, मैं पहला विमीय सूत्र लिखने वाली हूँ, मैंने लंबाई लिखा। बेटा लंबाई का, लंबाई को मैं क्या करने वाली हूँ, एम, एल और टी के पदों में व्यक्त करने वाली हूँ। अब एक बात बताओ, लंबाई में क्या द्रव्यमान है? लंबाई में द्रव्यमान नहीं है। अगर बेटा द्रव्यमान नहीं है, इसका मतलब क्या है, द्रव्यमान की घात जीरो हो गया। बेटा क्या लंबाई में समय है? लंबाई में समय नहीं है, तो बच्चों समय की घात क्या हो गई, जीरो हो गई। बेटा लंबाई यहाँ पर एक ही है तो क्या होगा बेटा, लंबाई की घात एक हो जाएगी। तो जो ये घातें हैं बच्चों बहुत ध्यान सुनना बेटा, जो ये घातें हैं, m की घात जीरो, एल की घात एक, टी की घात जीरो, तो जो ये घातें हैं बेटा ये कहलाती हैं विमाएं। बेटा देखो जो ये घातें हैं, ये घातें बेटा क्या कहलाती हैं, विमाएं कहलाती हैं। जो बेटा हमने ये लिखा हुआ है ये पूरा क्या है, विमीय सूत्र है। बेटा क्या है, विमीय सूत्र है। अब बच्चों इसी प्रकार से द्रव्यमान को लिख लो। हाँ जल्दी बेटा सब लोग जल्दी से कमेंट करो, जल्दी से कमेंट करो, द्रव्यमान का विमीय सूत्र क्या होगा। हाँ very good Aanchal, very good. द्रव्यमान का विमीय सूत्र क्या होगा, जल्दी जल्दी जल्दी, बहुत मजा आएगा, मैं बहुत सारे फॉर्मूलेस की प्रैक्टिस करवाऊंगी, जल्दी जल्दी जल्दी। द्रव्यमान का विमीय सूत्र क्या होगा, देखो एम एल टी तो अपने को लिखना ही है। अब जरा ध्यान से देखो बेटा, द्रव्यमान में क्या लंबाई है, लंबाई नहीं है, तो बेटा एल की घात क्या होगा, जीरो हो जाएगा। बेटा क्या द्रव्यमान में समय है, बेटा द्रव्यमान में समय नहीं है, तो बेटा टी की घात जीरो हो जाएगा और एम की घात एक। सबको समझ में आ गया? वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया, शाबाश शाबाश शाबाश। बेटा देखो इसको हम लोग केवल एम भी दर्शा सकते थे, लेकिन बच्चों अभी हम लोग क्या करने वाले हैं, एम एल टी के टर्म्स में बेटा सारे फॉर्मूलेज लिख रहे हैं, इसलिए बच्चों हम लोग यहाँ पर लंबाई द्रव्यमान को भी ऐसा ही फॉर्मूला लिखने वाले हैं। वेरी गुड बच्चों, समय को दर्शाओ, समय को दर्शाओ बेटा, कैसे दर्शाएंगे, पहले लिख लो एम एल टी। समय में ना तो द्रव्यमान है ना लंबाई है, बेटा क्या होगा ये, तो ये बच्चों हमारा फॉर्मूला हो गया। वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड। अब बच्चों हम लोग आ, चलते हैं क्षेत्रफल पर, ठीक है, क्षेत्रफल पर चलते हैं बच्चों। क्षेत्रफल, हाँ बेटा क्षेत्रफल। अब बताओ क्षेत्रफल का विमीय सूत्र क्या होगा, क्षेत्रफल का विमीय सूत्र क्या होगा, जल्दी, क्षेत्रफल का विमीय सूत्र क्या होगा, बेटा यही इंपॉर्टेंट है, यही से बेटा रिवाइज कुछ कराना, बेटा मैंने कुछ पढ़ाया ही नहीं अभी, कुछ नहीं पढ़ाया अभी, अभी अब तो ये पढ़ा रही हूँ एग्जैक्टली यहीं से तो पढ़ाई स्टार्ट हुई है, अभी तक तो कुछ पढ़ाया ही नहीं मैंने, यहीं से तो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट स्टार्ट है। हाँ वेरी गुड। अब थोड़ा बेटा ध्यान से देखना, ध्यान से देखना बच्चों। अगर मैं मान लो मैंने बोल दिया आयत का क्षेत्रफल, मान लो बोल दो बेटा आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई। मान लो मैं बोल दूं वृत्त का क्षेत्रफल बेटा क्या होता है, पाई आर स्क्वायर। याद रखना बच्चों कांस्टेंट की विमा नहीं होती है, पाई एक नंबर है जिसकी वैल्यू है तीन दशमलव एक चार बाईस बटा सात। बेटा पाई एक कांस्टेंट है, बेटा किसी भी संख्यात्मक अंक की विमा नहीं होती है। बेटा आर स्क्वायर, बेटा आर क्या है, त्रिज्या, त्रिज्या क्या है, लंबाई है, है ना। अब जैसे बच्चों मैं यहां पर ले रही हूँ बेटा, मान लो बच्चों लंबाई गुणे चौड़ाई। अब एक बात बताओ बेटा, असल में चौड़ाई है क्या, असल में चौड़ाई क्या है बेटा, असल में चौड़ाई बच्चों हम लोग हम लोग क्या कह सकते हैं, लंबाई तो कह सकते हैं ना भाई, कोई इस इतनी इतनी लंबाई, मान लो ये इतनी लंबाई चौड़ाई हो गई है ना, ऊंचाई बेटा मान लो ये ये ऊंच ये भाई लंबाई हो गई, समझ रहे हो मेरी बात को, समझ रहे हो? तो यहां पर बच्चों हम लोग क्या बोल सकते हैं, लंबाई गुणे लंबाई। अगर तुम ध्यान से देखो बेटा ये एक एल है बेटा, चूंकि बच्चों दो बार एल है तो बेटा क्या होगा, एल की घात दो आ जाएगा। लेकिन अभी ये हमारा सही फॉर्मूला नहीं है, क्योंकि बच्चों हमारा सही फॉर्मूला क्या होगा, ये जब हम ऐसे लिखेंगे बेटा, क्या क्षेत्रफल में द्रव्यमान है, नहीं है। क्या बेटा क्षेत्रफल में समय है, नहीं है। लंबाई की घात कितनी है बेटा, दो है। आ गया विमीय सूत्र, क्षेत्रफल का विमीय सूत्र, m की घात जीरो, L की घात दो, t की पावर जीरो। आ गया समझ में, पक्का समझ में आ गया बेटा? स्मार्ट बॉय कंफ्यूज कुछ होना ही नहीं है, मुझे समझ नहीं आ रहा तुम लोग क्यों देखो अगर बातें करोगे नहीं ध्यान दोगे बेटा कुछ समझ नहीं आएगा। और यार तुम लोग क्लास को लाइक क्यों नहीं करते हो? हाँ हमसे कोई समस्या है? पढ़ते तो बड़ा मौत से हो तुम लोग यार, पता है बहुत धोखेबाज हो, मुझे पता है। इंस्टाग्राम पे इतने प्यारे प्यारे मैसेज करोगे, ठीक है, और क्लास तुमसे लाइक नहीं हो रही, मतलब कि खुले आम तुमसे प्यार का प्रदर्शन नहीं होता है। अकेले में दिखाना, अरे मैडम जी बस अकेले मक्खन पॉलिश, मैम बस आप तो भगवान हो, बेस्टेस्ट टीचर हो आप, you are the best teacher in the world, और सामने एक लाइक नहीं हो रहा है कि अब मैडम जी इतना चिल्ला रही है, चीख रही, लाइक लाइक कर दें, हैं। चलो आ जाओ बच्चों, वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया। अब बच्चों आगे आते हैं बेटा, आयतन के लिए निकालते हैं, आयतन का विमीय सूत्र निकालते हैं। अब बच्चों देखो बेटा आयतन क्या होगा, आयतन क्या होगा, लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई, लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई, हाँ लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई। अगर हम देखें तो बच्चों आयतन बेटा क्या होगा, लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई बच्चों अगर देखा जाए तो लंबाई तो बेटा लंबाई है ही, बेटा चौड़ाई भी क्या है, एक प्रकार की लेंथ ही है। बेटा ऊंचाई भी क्या है, एक प्रकार की लेंथ ही है। यार भाई तुम मेरी बात सुनो, यहाँ पर मतलब ये नहीं है कि खिचड़ी है, कि पुलाव है, कि बिरयानी है, कि राजमा चावल है, कि पनीर चावल है, कि दाल चावल है। भाई चावल चावल होता है, तुम ये बात समझ रहे हो? चाहे लंबाई हो बेटा, लंबाई लंबाई है, ऊंचाई हो बेटा लंबाई ही है, वो लेंथ ही है, लेंथ ही है बच्चों, है ना बेटा। ऊंचाई बेटा लेंथ ही है, जमीन से बेटा छत की बेटा जी लंबाई है ना, इसको हमने ऊंचाई बोल दिया है, वो लंबाई ही। वेरी गुड बच्चों, तीन बार लंबाई तो बेटा क्या हो जाएगा, ध्यान से देखो, तुम ऐसे भी लिख सकते हो अगर किसी को कंफ्यूजन हो रही है तो। इस लंबाई को ऐसे लिखा, इस लंबाई को ऐसा लिखा, इस लंबाई को ऐसा लिखा। बेटा जी आधार समान है, मल्टीप्लाई में घातें जुड़ जाएंगी। यार घातों को जोड़ दो, one plus one plus one क्या हो गया, एल की पावर थ्री। क्या ये पूरा फॉर्मूला है? वेरी गुड बेटा, पूरा फॉर्मूला ये नहीं है। कैसे होगा पूरा फॉर्मूला बेटा? पूरा फॉर्मूला ऐसे होगा, एम बेटा द्रव्यमान है क्या? द्रव्यमान नहीं है बेटा, लंबाई की पावर एल की पावर थ्री बच्चों टी की पावर जीरो। अच्छा एक बात ध्यान रखना, इसमें बच्चों हम लोग एल क्यूब नहीं बोल सकते हैं, L cube L square T square नहीं बोलते हैं बेटा, टी की पावर टू बोलते हैं, घात बोलते हैं। एल की घात तीन, द्रव्यमान की घात एक, द्रव्यमान की घात जीरो। वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। मैम प्लीज ट्वेल्थ भी पढ़ा दो बेटा, वो वक्त वो दिन जरूर आएगा, पढ़ाऊंगी तुम्हें, डोंट वरी। हाँ सबको समझ में आ गया, यहाँ तक पक्का क्लियर हो गया, पक्का क्लियर हो गया बच्चों। नेक्स्ट दे रही हूँ, अपने आप से लिखना, बहुत ही बहुत ही आसान दे रही हूँ, है ना, बिल्कुल मेरे मुंह पे फेंक के मारो आंसर, कहते मैम मुंह पे अपना आंसर लो। देखो बच्चों मैं यहाँ पर बहुत ही छोटा सा लिख रही हूँ बेटा, हमारी भौतिक राशि विस्थापन, लिखो इसका भी सूत्र, बहुत ही आसान, इतना आसान, इतना आसान कि भाई बिल्कुल गरम गरम हलवा खाने से आसान है। जल्दी, हाँ जल्दी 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 बेटा, विस्थापन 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 विस्थापन। मैम आपकी इंस्टा आईडी क्या है बेटा? Ruchi sixteen Doubtnut, Ruchi sixteen Doubtnut. जल्दी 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 बेटा, बुग्गू कहाँ जा रही हो बच्चा, क्वेश्चंस कर लो तो बेटा समझ नहीं आएगा। अब जरा मेरी बात सुनो, देखो मेरी बात सुनो बेटा, क्या है विस्थापन? विस्थापन की बेटा विमा क्या है? अरे गलत बोल रहे हो यार, मेरी बात सुनो, सुनो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट सुनना।
विस्थापन बच्चों क्या होती है? बेटा विस्थापन और कुछ नहीं बल्कि बेटा क्या है, दो बिंदुओं के बीच की न्यूनतम दूरी। अरे विमा को मतलब नहीं है कि न्यूनतम दूरी है कि अधिकतम दूरी है कि चंद्रमा के बीच की दूरी है कि तारों के बीच की दूरी है, अरे उससे किसी से फर्क नहीं पड़ता। उसको फर्क इस बात से है कि लंबाई तो है ना भैया। वो तुमसे बोल रहा है कि भैया हमें फर्क नहीं पड़ता है, न्यूनतम दूरी है कि भैया अधिकतम दूरी है कि चंद्रमा की दूरी है कि तुम्हारे घर की दूरी है कि तुम्हारे चाची घर की दूरी है, भैया उसको फर्क इस बात से पड़ता है कि लंबाई है ना। एग्जैक्टली लंबाई है कि नहीं है। बहुत बढ़िया बच्चों, विस्थापन के लिए बेटा क्या हो जाएगा, सिर्फ और सिर्फ बेटा एल आ जाएगा। कैसी बातें करते हो, हाँ बिल्कुल। तो बच्चों इसका एग्जैक्टली फॉर्मूला क्या होगा, एम की पावर जीरो। द्रव्यमान है क्या? द्रव्यमान नहीं है। बेटा समय है क्या? बेटा समय नहीं है। तो बच्चों विस्थापन की विमा क्या आ गई, ये आ गई। बोलो आया समझ में कि नहीं आया? बेटा एल की पावर जीरो मत करो मेरे लाल, बेटा लंबाई तो है ही। वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। चलो आ जाओ बेटा, अगला फॉर्मूला दे रही हूँ, अगला फॉर्मूला दे रही हूँ। अब बच्चों एक बात ध्यान रखना, देखो हम लोग आपस में बहुत लड़ते हैं, बहुत लड़ते हैं। दो बच्चे आपस में खड़े हैं, वो कह रहा है कि चाल, वो कह रहा है वेग, वो कह रहा है नहीं बेटा नहीं, आपस में लड़ाई चल रही है, अरे चाल अदिश राशि है, वो कह रहा है वेग सदिश राशि, वो कह रहा है अरे चाल में दिशा की जरूरत नहीं, वो कह रहा है अरे वेग में दिशा की जरूरत नहीं है। पर सुनो मेरी बात, विमा को किसी से मतलब नहीं है, विमा को बिल्कुल फर्क ही नहीं पड़ता, उसको फर्क ही नहीं पड़ता है विमा को, विमीय सूत्र में फर्क ही नहीं है, दिशा का कोई मतलब नहीं है। रोल भाई, भाई दिशा का कोई मतलब ही नहीं है बिल्कुल। वो दिशा करे, दिशा हो चाहे दिशा पटानी हो, आई डोंट केयर, समझ रहे हो भाई। विमा क्या कहती है भाई, दिशा हो चाहे दिशा पटानी, आई डोंट केयर। सो बच्चों वेग और चाल दोनों की ही बेटा विमीय सूत्र क्या होंगे, एक होंगे। वेग और चाल बेटा दोनों के ही विमीय सूत्र एक ही होंगे। अब जरा बच्चों ध्यान सुनना, अगर हम लोग देखो बच्चों यहाँ पर ध्यान सुनना, मैं दोनों के लिए अलग अलग बता रही हूँ ना, और फिर तुम देखना एक बार में समझ में आएगा। अगर हम लोग वेग के लिए फॉर्मूला लिखते हैं बेटा क्या होता है, बेटा वेग बराबर होता है विस्थापन बटे समय। अरे बोलो हाँ कि ना भाई, बोल दे यार हाँ कि ना। बेटा चाल बराबर क्या होता है, तुम कहोगे मैडम जी चाल बराबर दूरी बटे समय होता है। मैडम जी चाल और जो वेग है दोनों अलग अलग राशियां हैं। अब जरा ध्यान सुनना बेटा, विस्थापन क्या है, दो बिंदुओं के बीच की दूरी है ना, है ना, है दूरी है कि नहीं है, दूरी मतलब लंबाई है कि नहीं है। बेटा यहाँ पर आ गया एल, बेटा समय आ गया टी। अब ध्यान सुनना बच्चों, दूरी बेटा क्या है, दूरी तो बेटा लंबाई है ही है। वेरी गुड वेरी गुड बेटा लंबाई है ही है। बेटा समय क्या है बच्चों, समय टी हो गया। अब ध्यान से बच्चों सुनो, कभी भी विमीय सूत्र ऐसे नहीं लिखोगे, हमेशा घात होनी चाहिए। घात पॉजिटिव भी हो सकती है, घात निगेटिव भी हो सकती है। मेरी बात फिर से सुनो बेटा, घात पॉजिटिव भी हो सकती है, घात निगेटिव भी हो सकती है। अब जरा बेटा ध्यान से सुनना बेटा, टी ऊपर जाएगा बेटा, देखो अभी टी की पावर वन है, ये ऊपर जाएगा बेटा क्या हो जाएगा, टी की पावर माइनस का वन। आप जरा ध्यान से देखो तो बच्चों क्या वेग और चाल दोनों की ही बेटा विमा एक नहीं आ गई, एल टी की पावर माइनस का वन, एल टी की पावर माइनस का वन, जल्दी बताओ एग्जैक्टली। और बच्चों हम इसको कंप्लीट लिखेंगे, कंप्लीट लिख लो बेटा, कंप्लीट। अब मैं एक साथ लिख रही हूँ, ठीक है, तुमने देख लिया दोनों कमाल। अरे यार पुलाव बिरयानी खिचड़ी सब एक ही चीज है भाई, मसालों का अंतर है खाली। वेग और चाल बेटा विमा, बेटा विमीय सूत्र क्या हो जाएगा, m की पावर जीरो, द्रव्यमान नहीं है बेटा, द्रव्यमान नहीं है। लेकिन एक बात ध्यान रखना, कोई भी बेटा भौतिक राशि हो, हम लोग उसमें m, L और t इन तीनों को जरूर लिखेंगे, इस बात को ध्यान रखना। वेरी गुड बेटा, वेरी गुड बेटा। m की पावर द्रव्यमान नहीं है, तुम क्या बोलेंगे, m की पावर जीरो बेटा, L की पावर वन लिखने की नीड नहीं है, t की पावर माइनस के वन। बच्चों ये क्या हो गया, हमारा विमीय सूत्र हो गया। और बेटा ये जो पूरी चीज है ना, इसे ही क्या बोलते हैं बेटा, इसे ही विमीय समीकरण बोलते हैं। अरे यार मेरा नाम है रुचि, मेरा पूरा नाम है रुचि कटियार भाई। ऐसे ही बच्चों ये है विमीय, ये है विमीय सूत्र, ये है विमीय सूत्र। M की पावर जीरो, L की पावर वन, T की पावर माइनस वन। बेटा ये क्या है, घाते हैं, ये बेटा क्या है, घाते हैं। और जो ये मैंने पूरी एक साथ लिख दिया बेटा, ये पूरा विमीय समीकरण बन गया, पूरा समीकरण बन गया। क्या ये बात सबको समझ में आ गई? Very good very good very good. जल्दी बताओ सबको समझ में आ गई, जल्दी बताओ जल्दी। वेरी गुड बेटा, अगला क्वेश्चन दे, नेक्स्ट क्वेश्चन दे। वेरी गुड, आ जाओ बच्चों। अब सब लोग कोशिश करना घनत्व का विमीय सूत्र लिखने की, लेकिन अब फॉर अब दिक्कत यहां पर यह है कि घनत्व तुम तब लिख पाओगे विमीय सूत्र, फॉर्मूला आता होगा। घनत्व का विमीय सूत्र तुम तब लिख पाओगे ना तो फॉर्मूला आता होगा। फॉर्मूला बताओ जल्दी, फॉर्मूला बेटा घनत्व का फॉर्मूला क्या होता है? बेटा घनत्व का फॉर्मूला क्या होता है? अबे बोलो भाई जल्दी जल्दी बेटा। ऐप पर बेटा वो पेड क्लासेस चल रही हैं बेटा, वो पेड क्लास चल रही है बेटा। घनत्व का फॉर्मूला क्या होता है? अरे बोलो बेटा, घनत्व का फॉर्मूला क्या होता है, जल्दी बताओ। अरे यार पता ही नहीं है। वेरी गुड बेटा, वेरी गुड। द्रव्यमान बटे आयतन। बेटा घनत्व का फॉर्मूला क्या है? द्रव्यमान बटे आयतन। वेरी गुड बच्चों, वेरी गुड।
अब बेटा यहाँ, हाँ बेटा यहाँ पर ध्यान देना, हाँ बच्चा ध्यान से देखना, यहाँ पर आपको ध्यान देने की आवश्यकता है। बेटा द्रव्यमान हमारी पहले से ही क्या है, मूल राशि है। द्रव्यमान को टच नहीं करेंगे गुस्सा हो जाएगी। द्रव्यमान पहले से ही मूल राशि, उसको तुम क्यों छेड़ रहे हो, है ना, उसको छेड़ने की आवश्यकता ही नहीं है। आयतन को लपेटो बेटा, आयतन क्या है, व्युत्पन्न राशि है ना यार, आयतन क्या है, व्युत्पन्न राशि है। वेरी गुड बेटा, वेरी गुड बेटा। द्रव्यमान का विमीय सूत्र क्या हो जाएगा बेटा, द्रव्यमान को बेटा एम से दर्शाते हैं बेटा। आयतन का, अब देखो अगर या तो तुम्हें आयतन का विमीय सूत्र याद हो, अगर आयतन का विमीय सूत्र नहीं याद है तो यहीं पर बना लो, बना लो यार। आयतन पता है अपने को, लंबाई गुणे लंबाई गुणे लंबाई होता है, इसमें इतना क्या है, चिल्लाना थोड़ी होता है, लिखना होता है। है एल की पावर थ्री हो गया भाई, कुछ नहीं हुआ भाई, कुछ भी नहीं हुआ। एल को ऊपर भेजो बेटा, एल की पावर माइनस थ्री हो गया बेटा, टी हमारा गुस्सा हो जाएगा बेटा, टी हमारा गुस्सा हो जाएगा। वेरी गुड बेटा। अब यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, ये आ गया एम, एल की घात माइनस का तीन, टी की घात जीरो। बच्चों ये पूरा क्या हो जाएगा, पूरा भैया विमीय समीकरण हो जाएगा। अरे बोलो हाँ कि ना, अरे यार बोलो हाँ कि ना, पक्का पक्का। एम एल की बेटा, एल की पावर माइनस थ्री बेटा देखो एल एल की पावर थ्री नीचे था, ऊपर जाएगा माइनस हो जाएगा, एल की पावर माइनस का थ्री, टी की power zero. Very good very good, सबने लिख लिया, पक्का आ गया, सबका आ गया कि नहीं आ गया पक्का? यार बच्चों मेरी बात सुनो पहले, अगर आ गया है बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं आया है बेटा ये आपका काम है कि जितनी क्लास में फॉर्मूलेस कराए गए हैं उन सभी के विमीय सूत्र आप लोग लिखोगे। Bye bye, take care, good night, love you all. और इंस्टाग्राम पे मैं मैसेज कर दूंगी यार, टाइम नहीं मिल रहा, मैं पक्का टाइम निकाल के सबका रिप्लाई करूंगी बच्चों, रियली वेरी सॉरी। रुचि सिक्सटीन Doubtnut मेरी आईडी है, जितनों को नहीं पता है। बाकी बच्चों मैं जल्दी कनेक्ट होंगी। बाय बाय, टेक केयर, ख्याल रखो अपना।